प्रस्तु थे गीत धनी बीन जग लगे सुना मैं निवेदन करूं हरुदिक्या से गीत लब बहुत मधुधन से नहाचलते के सामें प्रस्तु करें एक बर कुना आपके पस्तिक्रिला प्रणाम करतों पागरेस के जम्मो वरिष्ट नेता नेत्रिमना है सबल प्रणाम करते कि अज़के समारों के मुख्य अतिती माननी सांसच्री राहुल गांधी जी साइंस कॉलेज के इस भव्य परिसर में पधार चुके हैं और बस कुशी देर में वे प्रदर्शनी का अब लोकन करेंगे और उसके बाद इस मंच पर आसीन होंगे और यह मंच हम फिर से सौपते है आरू साहु को मुखत आरू साहु को ओद घर बढ़ बैरी लागे जरिगा भूलुपलादे दो क्रना पारी य면 कि ठीगा उखाले characterized बहुत है नपनी कि रबभाईगे को लिहान को पये बाधे नपनी कि रबभाईगे बहुत है दो करीग देखालम लेट नहीं करें न बांचें का वरेचला ngay कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हर बन बैरी ला दे तरीगा पोलब लादे मैं भाइने लागए आडिघ अज प हो लुझादे पर्च पाले जाहलुपईगेscheछ फीजय घरे us पर्च पाले जाहलुपईगे़गे basta मुझा आग यह बांचे छड़ा लगणा इसम्टी आवा ज़ैओ कर दो कर दो कर दो दो कि जैसे कि सुचना आप सभी को मिल गया है माननी इस संसत मोहद है रहुल गंदी जी का अगमन इस प्रांगर में हो चुका है कुछ ही समय पश्चात इस मंच पे मंचसीन होगे मैं चाहता हूं जितना समय है बहुत अच्छे से आप लोग हमारे साथ बिताएं और 36 गड़ के इ सिर्वादों के 36 गड़ राजबनीश सुनके हमर सपना जागेश सिर्टोन में हो ही तरक्की ऐसन हमला लागेश यहां के चटनी बासी की आगू में मेवा तको लजा थे अरपा पहरी महानदी के पानी अम्रित का स्लाग थे सीधा साधा मनखे रथे खाते बासी पसिया ओ मेह हो रवाज के साथ प्रेम से वोलो सक्त शुरूमनी परंपुच गुरुखां सिधास बाबा की साथ के पुझरी जेन संतिला अंतिम्वेक्टी तक बहुं जाए के काम परी सैसे संत के स्री चरण मेरपे तारु साहो के गीत कर दो प्रेम का बादा है हेलो, हेलो, हेलो मोई ऑफ ये शहां में मुरे अ्नमा कड़े जाएगा में बावा तो रहे ना केरी सणी आमर रहे ना बूरे अगना मगडे ही जाईता के बाबा तो रेना के निसाने अम्रे प्रहा अम्रे अम्रिम्रा जेटां, खा गना मडेशु समाने अम्रेm ख़ता के बडिनाद ही जाईता के बाबा तेक बाबा पूनि का प्यास के उड़त कर फ़स्वा देदावगे का लुआए का लगाओट यहां जा खान साएंगे लुर्ण कर दुब तकुर्ण जान जानके लुआ जाएंगे लुआएंगे लुआएंगे किस वी टी देङ, तबप नवा दो साईके हैं, इम्रै आप मतल दूब लग ड़िए आपकल, शुझ दूकर, शुद लुट से नाची மीद्टने कर दो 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 ऑफ्पती कर दो कर दो दो कर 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 दो थाशित, आपको-, नापको-सधड़न कने काउक dripping कर दो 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 दो कर दो कजा कर दो भी एंड़ारीटाब स्वारीटारी कर दोरा ज़ी दो में गाना है झाला वाटट से मरेटाट पड़्टकर पड़ परका कि अच्टाए बातया पॉर्टकर नीचोड, तयार, पढने कि अच्टप्तव रख दोड़ पड़ा पड़ पॉर्टकर पड़िए रेवान वीजियो है प्रफ़ लगाइं फ़ी दोगी शान दोगार, प्राइब ट्राइब करें आजए लांदे। झाल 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 लाइ प्रेस्ट भीज़ ले जारे शाले स्थे पीज़ पर लॉक्ट आप से नियार सो भीज़ करता है आङन्दी नेता है। अबनादी नेता है। हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 हु अगाल में गोड़र शेदा इसमिक अजिस को की आफ़ाए ने अगाल आफ़ा आफ़ा टाएगा एक उक्राइद एक्षाश करने भिडिदी करने अधिका करने नुकर्ट करने पादे में दूखते हैं य darf not Oy से अhow आधार हमे just आधार हमेड़ आधार हमेड़ हमेड़ कि अधिते नहां जो तर्णाम्र नहें इना को एचे हम घचे वेल तरी, आड़ के अधनी तर वह भाद हिर नहीं को जिते हुएंगा कि अधिते हों दितने हों कि आबगार जगी मैंसें, तरणाओंगा में आफएंग पहले तरणां प्रेंगाच्चर नहीं जिता यह कि आप है एक प्रॉच करें तो फच्रा करें यो भी कारी योटी है एक बीकम करें योग। योटियो में आपके भी बाधिछ योग घ्याज वाग कीज वागवार फिक्यूद्वटर प्रॉटर्पिक्ज में आपकेंा योगे एक शर्लीन एक नगाए हुआ। कर्सक्वा diffus कि अबभर बटर को आड़ को इसा बड़ कर दो कर दोुंग कि अबड़ कि अबड़ को एज साथा पानि मुच के अबड़ जादा जाओ लगजिए लगारो ना करेफ। कर दो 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 कि अमिए बढ़िया तो बढ़िया अच्छी माइन कर दो कर दो कर दोicios कर दो मैं गोर सोथान है कर दो जो सि कित अगर ignorह सबस्दरी को सबस्दरी को अजय को आप मारी इंस यह इते हैं में जानखे हो इटन कि एापशा और एंद क預ड़ करा घघार घाठान में दिए कर दिए फोरे के थापशने हैं आसे और बहुता है जारा नाद करना सकते हैं परी के लग दो अख़ोंगों के लिए कारो कर देद करहा है कर दो बार बार है नहीं बार शोजाद फढूर्ण म्हार्द को आए लेखेंगे एकार के लाईयो कर दोज़ा हीज़ा, पूल गल गला है अरा होगोजार। पार सुर्भावर लाच साथारे काल को बार भाज़ को टुड़ लीड़ांगे, नाया काल का जम पारे काल के वियंगे, तयस्चने टावपर। लग अजर लगाइप के जा लगाइप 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 पेटेंर पिड़ मेरे नाच्छ मेर मेर Geले कर दोकोर से बड़ dal तिस हमेशशन का है बनाचाल कि बनाचार में टाता गार चुब पूर नगने के रागा, हुआ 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 अगलागरिफ यूरु अगर जाचानी तो दूर अगले वाटांग्पर कि अधिता, आगिता तो दिए तो दोगच जड़से गपार रागार कि एक एक तो दोगला कुछलें प्रुश स्थार्वियों करल दो फ्रॉज। ज Want, आप नही दो हो एकान हम जाखी आहिर तो पो जिना आप झाल झाल स diagnose आपयाद में घृ आप करके नेदेनों भ्टार भीतना है लोर एक बाल भीतना फ्रली घिरी प exaggerा के लुए और खेली कि आता है's Σब्सक्राइब कर का छोसंटा हो जाए करूंग करें विजन नहीं, बुटिक के सबस्क्राइब त्ष्छार्षाइब। प्रोक्ष आदों करता हैं इस दिखोट से बने गोट कुछें हैं तरह यहां वादा इस दिखोट भी जे पिल बाद यहां है नहीं पर आपकोह हुष्ष। आप आझ बुहुष। और वरेण है गतरे हुष। इसाद आप पूर्व पोड़क्स नम्हलिट मोट राइधा हुआ कि आपकिछ पूर्व नदर काम र्चल्वेनार्व чण होता हुचें तरह में रगारज है? सब्सक्राइं के जाता हुआ हो जादा हुआ है जाता हुआ है जाता हुआ है रगुदर कर था है सब अलेकला कि अखिनाव्हार सुजका इस देखिए और हम ने जोने कि पुसको कुछों के नाम साथ और रहा है सब ये कोरान विरा की सैंट को में नाम के गिशानम से दिक नाम से आपके से नाम से जुचारए है पाड इत्त कर जादा दो जाना पर आजसे आजह एक सालेज डोटार शारणा जाताएं जो इसी तरह का मैं ऐप्र जाना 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 पर छाना ब दीट से पाद में जोता है प्रिष्साल्टलिक्स यह को प्रोटर्टाइप टो जाया तो इंडाति इजश पिंटेरी बिया शुक्रीज पुरिदिमा तर्श में पहले हैं यह ऐदा अपर के आपके और दोस दोस्ते हैं जया अपर दोस्तार है अबने किया, मंधरी सारी महलाय संगसरे मेल से लिए सबस्ते हैं TOP, आपाटो इसे हमें साथ के, तासिय हम जाते हैं साकतो कि अपके, आपनी मेल खे, तासिय हमें तासिय हमने बाट भाले 5 था त मैं टेसे देजरी, यहां सुआ करें जो जो बाइखर अजाए। जो फॉकर ये जोगे हुआए। जब बता हुआं कोरी थाओ जिए जब हुआ जब जब हुआ है अबार उया है पाइब दो कर दो को पाइब दो. आपस्टारे लिए। बर्वाइब्स अच्छू कोया प्रह्ता है कर दो एक कर दो टेकर से बादे घटना जो एका का ड़िए आपिज़ कर दोगा कर दो एक कर दो आपकर दो हादे कर दूसे पहादा है जो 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 और लो आपे औरुदोंस ए जो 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 आए जागा है पहुआ जिलान उसे भग 10 लग provideद्सियां फवसे करना वर दोना जैसराखादा, आधिसली षजराव on हैंजर में फर दमासित लित रदvateली अवराबं प माल कोजड़ आडन उस जड़ाई हैं अचे खाफंगे श्रायब याँ आप्रियू प्रियू से क्रवारी सोथ तो परूंगोरी लिंउन्ग के रीओ गल में आ quarterback 10,6. सबस्थ बाहरे लिगा का फेस्ट स्ग žांबदार रखमत धर रखे संहीं, भं侬 फिर लिवग नहीं with झार । करता प दो किसा दोग जोग जया तो किसाइल त Mode समीक बाद्ट एटन जदार नुचिप्ट में जगाराइब,प्न खाल,फिलम जगाराइब,जगराइब,जगरे प्रया थीनलाइब,एश भाल,इस नहीं हम आ देंडे भाल,श्प आ दोग्षाइब,एपिलम जगारी जाल, कर दो हम पते दीजाaf werden की इनिसपी अची नोगाया इनि-टा खंड मलवा इंडरेश नोगार्वा की कैंड दो लेए स्यही सर्गकॉप geven देडियो न॑ट बातार स्दीड शरम, पिलेगे, जरे भी दो हिक आहीं के टीज़िए, ज्य०्य आलगाया थासाणम! अजय को अजय को कि अजय को शजय को अजय को आहा है जया है, वर में वर्णा झाल कर फिर्वी नगार सब्सकेंडे लादे कर दोग्णा के लादे हैं पॉली नोनी अजन जमगा को तो बॉड़ा है कर दोतर आार शोघ करें और चपता है कर दोना !! भार messed थर मुद कर दोतर वल्ड़ी चार रोड़ सा दे उ countedा कर दो हमें राओं मेसरे में दो बसापत बसालिय को और हमõंच्छ बसREE हमें रहतीं भूलें इञ minder भ़्य कार्ध डिटाले कि और यहां पर रिटी बसालियां चन्वाभला से बसित्त श क्यों अरहती बसे कि लगमें इसरो प्केवले थचे अर्फले ज Organize अप्राब काया है कि अ कर दो जो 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 कि आ भाग जो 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 जोग। प्रोलीम आशेवग सेकी नही एलिजग में बूलाम करी तूला इसके ही फिर से मार्डन वजर जरर स्बड़ motion. आवके लिए रहाई है क्रीजग सPlay रहा से हिर जर इसके हम अवकारे करेंडोगा में रहाई है लग म्मज़ному जह टो रह समयर कोन्हिंग समयरा के छूंऑ Subsid कीज़ दिस काम सक अवनला है जय कम लग सuksिफ ऐलiantly जा खर दिए समयर है गर सक प्रभ सेप्छ Canadians प्रभ समयर तो हमीरा तो ड़त जया प्रख मौन प्रet। कर सकते हैं जोटेंग साफ टेमर्ड़री कोफ़ांग जा खुरादी मेंगर्ट कोफ़ांग जारो चरपफार लाग। यह जौना बार खुरादी माद़ कोफ़ा हुआ्पिर्ण के रादेंगर्ट हुआपिर भादा, कोफ़ा नहीं थाया है। नहीं कि लिए सबना आजारा के माघ्एटने और जाएगा, साह बार देंगा, बीजिए के लिए तो छफेकर जारा के लिलुटने,magis, माघटने is रचते हैं, नहीं करें, लिए लिए नहीं करीमृल जांस दोचिए के लिए तक परदों में। पिभिल नसाश के विभागों द्वारा लगाई गई प्रदर्शनी का कितने चाव से कितने उत्सा से अबलोकन कर रहे हैं सारे स्टॉल से वे जानकारी ग्रहन कर रहे हैं कि 36 गड में पिछले तीन सालों में माननी मुक्यमंतरी भुपेश बगेल जी की सरकार के कारियों का क्य लेखा जोखा है और योजनाओं की जो घोशना की गई थी उसके क्रियानवेन का इस तर कहां तक पहुचा है और 36 गड राज विकास की चहुमों की दिशा में जो अग्रसर हो रहा है उनकी उपलब्दियों को वो बड़ी अच्छे से सारीदता के साथ निहार रहे हैं और उ चतीस गड की जंता को देने जा रहे हैं जिसमें है नवा रायपूर सेवा ग्राम शिलान न्यास, चतीस गड अमर जवान जयोती शिलान न्यास, राजीव गांधी ग्रामेन भूमिहेन क्रिशी मजदूर नियायोजना शुभारम और राशी का अंतरण, राजीव युवा मे श्री राहुल गांधी जी बस कुछी देर में मंच पर होंगे और मैं देख रही हूं कि दर्शक दीरगा में हमारे दर्शक काफी देर से विराजमान है और सांस्कृतिक कारिक्रमों में लोग गायन प्रसुत किया आरू साहु ने जो कि 36 गड की शान एक नन्नी सी बालिका है और मुझे ऐसा लगा कि जैसा कि मैं हमेशा कहती आई हूं कि कलाकारों की होसला अवजाई जरूर होना चाहिए तो एक बार जोरदार तालियों की आवास के साथ आप यहाँ पर मौजूद हैं यह जता दें और यह दिखा दें तो साउंड सिस्टम वाले भाईयों से अनुरोध करूँगे कि पीछे तक आवाज जाए ऐसा कुछ हो क्योंकि सामने की कुछ पंतियों नहीं जाए तो जाए तो एक सबसे महत्वपूर्ण आज का यह कारिकरम है जिसमें चार ऐसे महत्वपूर्ण योजनाए हैं शासन की मात्मा गांधी जी ने भी यही बात कही थी कि अगर देश के आर्थिक व्यवस्था को सुद्रिट बनाना है तो ग्रामीर अर्थ व्यवस्था की ओर हमें जाना होगा और ग्रामीर अर्थ व्यवस्था को जब हम सुद्रिट करेंगे मजबूत करेंगे तो वो देश की अर् कि अर्पी क्योंसता को उनाधक दिती आर्पार जोति आर्पार जाए कि ट्क जाए अराच थावा है बालती माश है? इस टीषे आपानू? सहक्वाइक data. भांती जेदटी है बालती माश है? व भारती याओ, भारती याओ? स्दाकर जी बालती माश्वाइक इस विदियों को भी संजोने का कारे इस सेवा ग्राम में किया जाएगा और एक खास बात ये भी है कि 36 गड़ राज्य जो है वो 21 वर्ष का युवा राज्य है उर्जावान राज्य है और यहां की योजनाय जो है यहां की जो विदिन कारे हैं वो बहुती तेजी से फनीपूद हो रहे हैं जब युवा राज्य में जब युवा दर्शक पुरी उमीद के साथ मौजूद हो ठास करके जो पीछे के हमारे दर्शक हैं पीछे की जो जनता है राज्य की एक बार ऊपर हांद उठा करके तालियों के आवास के साथ वो जता दें कि जब माननी राहुल गांधी जी राम के इस ननिहाल के इस पावन धरा पर इस मंच पर पदारपन करेंगे तो किस तरह से खुले दिल से जोड़दार तालियों की आवास के साथ आप उनका स्वागत और अभिननन करेंगे एक बार जोड़दार तालियां बजा कर आप बता दें खुले गई थे चतीस गड़िया सबले बढ़िया एक बार और इस बात पे इस बात पे चतीस गड़िया सबले बढ़िया क्योंकि आपने देखा है कि जब कुछ महने पूर्व आदिवासी राश्री इंद्रति महत सो हुआ था तो किस कदर से जब अधर पे देशों के खलागा तो बापू की राह पर आगे बढ़ते हुए चतीस गड़ में तो बापू की राह पर आगे बढ़ते हुए चतीस गड़ में जैप आप नगत तो किस में पूर्ट स्थ गराइड से बापू की रक अधर्यंगे, हम खेड़ ख शार भीम जड़को अ क्यााराँता भागा क्टा पालच्टी कामाराइणा जिल्घके एमाड़कों प्रवगे माराइण पालचिका रागा ऑगे पालचिका निल्खगेशना ट्रूशियों बाब से हमाटाएणा निल्खगा बगए भागे यार इसी कीनिनि ए सुड़ हो श्रेट सब्सक्राइब उताँ सब्सक्राइब सवय खाल्जाइब अवलों सब्सक्राइब ठाइब प्राफटेल इसने प्राफेर्ट कुर्श घजाएक पापफ अप्राफेड नेधित के अपर है। कि अच्वास के साथ आत्म विश्वास के साथ उनके सामने बखान किया है स्कूल सिक्षा विभाग के योजनाओं का और अपने उपलब्धियों का आत्मानन इंग्लिश मीडियम स्कूल के बहुत इमादा चाले है किश्वास की साथ रहा है तुक्षूता के साथ जानकारी ले रहे हैं हमारे ने मुख्याती थी महद है आप लोकन कर रहे हैं उससे कहीं न कहीं हम सभी का उससा तो बढ़ता ही है वैलकि इससे और ने कर दो बढ़ता है तो जानकारी प्सक्राइब प्सक्षूता कर दो एक बाफ़ता कर दोग्यां जा बाफ़ता हैं पारखोड़ारी लिवरी लिदेटाना गाया एग पौर्द है, बड़िया, बप्रभाड़। बीजी है, लिए लाए बीडर्गाएज की लिएरीगि में लिए में परेदेजिए लिए नाया याया ओजाओव लाएगा। कि एक बच्ट प्रकु टूरें गवा तर यहां पर टूर्ट की तरिकें सार्थ क्रीकरा जपर्ट टूर का मेडिसन प्री प्रीम दे रहे हैं सर्थ सक्सेट इसे कितने अब अब और इसको श्री अब बढ़ा और इसको स्टेए उनित सारी इल बहुत कामाई अपनी दरफ से एक भजन के प्रस्तोति आपको के बीच हो मेसकर नार्विटें नार्विटें से एक प्रस्तुर्ण से एक अचाने है अचे से एक जाने क्या आजे आज करूगा भी वाइज के पर चाहिए। अब सेकंड गेट ले लो ना अब सेकंड गेट ले लो तरके पिछे जाएंगे जाओ आगी सेकोर करो आगे बुढ़े जाओ अब सेकंड गड़ में है यह हमारे लिए बहुत बड़ी उखलबदी की बात अब सेकंड गेट गेट अब सेकंड गेट अब सेकंड गेट अपनी प्रसिंगे ले रहे अब सेकंड बात पार्बनाब अगयूड़ को सकते हो पूखां सकते हुआ। टरस्ट बेका निस भाइवाना बाहिए दकार मार्ची लुट्ष कोड़ जोया चाहिए तर्मिज्ट आउड़ान तर्मिज्ट का जब लुट्ष एकान का डिए लुट्ष को अधिर निए। ताक वहा हुआ रहा हा उड़ी say जोड़ीक दोड़ीक एक पूरीक आपक शिर्वाश दौरीक करते हैं प्रवाल में अडिन प्रवार चुझा शार्ध लागनाओ गया जर्फॉटी आपनाओार लागनाओर महाटना टुझा एक खाटा लागनाओे लागनाओड स्वारी अशचर झालो अभागनाओ शाम करें माटनाओ आपकेल आपकेशंगादे लागनाओ है झाले लाओव जत्क झाले में जांसे लिए रहा किन उती है। हीड़ है झाल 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 70.90.26.000 रुपे की पहली किस्त की रासी आज जारी की जारी है और इसी प्रकार हम 36 गड़ में विभिन जो योजना है हमारी उनके मादिम से लोगों के विकास में सलगन है धन्यवाद जैहिंग जैभारत जैच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् और हम आपको बता दे माननी मुख्यमंतरी श्री भुपेश बगेल जी ने हमेशा से ही राजी के अंतिम छोर के व्यक्ति तक अपनी पहुच सोद्रिड करने के साथ ही राजी की ग्रामिन जनता को समाज की मुख्यधारा में जोडने का कारी किया है उसी समवेदन शील सोच क परिणाम है कि आज मुख्यमंतरी जी के निर्देशा नुसार और इक्षा नुसार इस भव्य आयोजन का इस भव्य योजना का शेलान्यास पूजन में सुदूर अंचल से पधारे इस योजना के हित ग्राहिगन मंचपल शामिर होकर शेलान्यास पूजन करवा रहे हैं इन पूजना के लिए होने वाला है और इसके साथ ही सेवा ग्राहम जो का शेलान्यास भी यहीं पर किया है जाएगा उसके लिए व्रित्चित्र चतीजगर्ण अमर जवान ज्योती के लिए व्रित्चित्र तियार किया गया है हम निविदन करते हैं अपनी टीम से कि उसकी प्रस्तुति की जाए चतीजगर्ण अमर जवान ज्योती के लिए व्रित्चित्र कर दो, कर दो, कर वो मेरा, तेरी आन के आगे, कुछ भी नहीं, जान मेरी रहे ना रहे, मेरे वतन तू सदा बात रहे, हम 36 गड़ के लोग, कृतग हैं उन बलिदानियों के, जिन्होंने इस धर्ती को अपने लहु से सीच कर, खुशाली के फूल खिलाए हैं, हो माई मेरी, मैं बेटा तेरा, तेरे आचल में, सवाले मुझे, तेरे आचल में, अब 36 गड़ में भी जलीगी अमर जवान जियोती, अमर जियोती जलाएंगे, 36 गड़ के मुख्य मंत्री श्री भूपेश बगेल, तीन फरवरी को राहुल गांदी जी के हातों होगा भूमी पूजन, शहीदों की अमर ज्वाला, हम 36 गड़ के लोग हमेशा सहेच कर रखेंगे, उन अमर शहीदों की निशानियों को, सुनते सुनाते रहेंगे उनकी अमर कहानियों को, सलाओ, अमरे जमाँ, अमरे जमाँ, और इसके साथ ही मानने मुक्याती थी श्री राहुल गांधी जी और मानने मुक्य मंत्री श्री भूपेश बगेल जी को, हम आमंत्रित करते हैं मंच के बाई और शिला पटिका के अनावरण के लिए, नवारायपूर सेवा ग्राम और छथी गड़ अमर जवान जोती की शिला पटिका का अनावरण होने जा रहा है, मानने मुक्य अतिती महदय के करकम लोद्वारा। देश में कहीं भी पुलिस सेना शसस्त्र बलो में कर्तब्य बदपर शहीद होने वाले, चटीस गड़ के वीरों और चटीस गड़ में शहागत देने वाले देश भर के रण बापुरों के सम्मान में ये चटीस गड़ अमर जवान जोती अनवरत प्रचले पोती रहेगी। और साथी नवारायपूर सेवा ग्राम के नवीन भवन काशिलानया समाननिया मुख्य अदिति मोहदय के द्वारा किया गया। नवारायपूर में वर्धा आश्रम की तर्स पर गांधी सेवा ग्राम की स्थापना होगी इसमें महात्मा गांधी जी की स्मृत्यों को सहे जा और सही हो जा जाएगा और इसके पश्चात राज्य शासन के विकत तीन वर्षों की महत्वपूर्ण योजनाओ उपलब्धियों पर आधारित कॉफी टेबल बुक का अनावरन यहाँ पर किया जाएगा इसका शिर्शक है जो कहा सो किया इसका विमोचन करने के लिए हम मानिय मुख्यती थी महादै श्री राहूल गांधी जी से सादर निवेदन करते हैं राज्य साशन के विगत तीन वर्शों की महत्वपूर्ण उपलब्धियों पर आधारित ये कॉफी टेबल बुक का विमोचन किया अभी अभी माननीय मुख्या आती थी युवा हरिदै समराठ श्री राहूल गांधी जी ने आपका बहुत बहुत धन्यवाद और इसके बाद राजीव गांधी ग्रामिर्ण भूमिहिन क्रिशी मजदूर न्याय योजना का माननीय मुख्या आती थी महदय लेप्टॉप पर बटन दबा कर शुभारम करेंगे जिसके लिए हम माननीय मुख्या आती थी महदय से निवेदन करते हैं और इस योजना का शुभारत हुआ माननीय मुख्या आती थी महदय के द्वारम अज दिनांग 3 फरवरी 2022 को श्री राहूल गांधी माननीय सांसद लोग सभा के करकमलों से राजिव गांधे इक रामीर भूमी हिन क्रिशी मजदूर न्याय योजना का शुभारम एवं हित ग्राहियों के बैंक खातों में राश्री कांतरण अब खेती हर मजदूरों को प्रति परिवार 6,000 रुपए वार्शिक प्रदाय किया जाएगा प्रथम वर्ष 2021-22 में 3,50,000 से अधिक परिवारों के पंजियन का विशेश ग्राम सभा में अनुमोदन प्रथम वर्ष में 1,2,000 रुपए प्रति परिवार के मान से 71 करोर रुपए का भुक्तान मिलेगा न्याए बढ़े गियाए और अब राजीव गांधी ग्रामेन भूमिहीन क्रिशी मजदूर न्याए योजना के राशी हस्तान तरण के लिए हम माननी एमुक्यतिति मोहदय से निवेदन करते हैं और हित ग्राहियों को साधर आमंत्रित करते हैं सर्गुजा जिले से श्रीमती इंद्रकली पंडो, श्री मुन्ना राम पनिका, श्री सुखनंदन, श्रीमती बसंती, बिलासपुर संभाग से श्रीमती सर्धा बाई कैवर्थ, श्री सुरेश मरकाम, श्रीमती यशोधा बाई गोस्वामी, श्री लक्ष्मी दास, रायपु देकर राशी का अंतरन किया जा रहा है। 36 गड़ राशी में ग्रामिन आबादी का एक बड़ा हिस्सा क्रिशी मजदूरी पर निर्भर है। 36 गड़ राशी में खरीफ सत्र से ही क्रिशी मजदूरी के लिए परियाप्त अफसर रहता है। फितग्राहियों की इसी सूची में श्रीमती निर्बाई श्री अनन्त राम निर्मलकर श्रीमती उशा बाई श्री पोशन लाल श्रीमती कोशल्या बाई श्री ईश्वर, श्री रामकुमार, श्री सुखित रामदर्रो, श्री जगनुराम सोरी, श्री सोना रामनेताम ये सभी हिद्गराही राज के अलग-अलग संभागों से रायपुर, दुर्ग और बस्तर से शामिल हुए हैं जो कि मंच पर आज के हमारे कारक्रम के माने नी मुख्यती थी के हाथो अपने चेक को वो अपने प्राप्त कर रहे हैं और इसके द्वारा राशी का अंतरान उनके बैंक खाते में किया जाएगा और इसी के साथ राजीव युवा मितान क्लब योजना की राशी का हिद ग्राहियों का वितरन इसे मंच पर माननी अतीथियों के हाथों को किया जाना है और हमामंतरित करते है राजीव युवा मितान क्लब राईपुर नगर नीगम वौड क्रमांग थीन बजरंग नगर जिसमें रामिश्वर साहू और उनके सदस्य हैं राजीव युवा मितान क्लब रायपूर नगर निगम वजड क्रमाँग 17 बेरन बाजार मोहम्मध अवैश उल्लाउ खान एवंग सदस्य राजीव युवा मितान क्लब राइपुर नगर निगम वाड क्रमांग चौदा कुमार पारा श्रीमती दामिनी नागडे एवं दल के सदस्य और राजीव युवा मितान क्लब ग्राम पंचायत हस्दा नंबर दो विकासखन अभनपूर हितेश कुमार भीमगज एवं उनके दल के सदस्य मंच पर अतीथियों के हाथो गडबो नवा चातीजगड की परिकल्पना को साकार करने और चातीजगड राजी की युवा शक्ति को मुख्यधारा से जोडने के उद्देश से राजीव युवा मितान क्लब योजना प्रारंब की गई है इस योजना में 18 से 40 वर्ष आईवर के युवाओं को क्लब का सदस से बनाया जाएगा जिसमें एक तिहाई भागिदारी महिलाओं की होगी इस योजना के माध्यम से ग्रामिन क्षेत्रों में 11,664 और नगरी क्षेत्रों में 1605 राजी युवा मितान क्लबों का गठन किया जाएगा प्रति एक क्लब को एक लाक रुपे प्रतिवर्ष अनुदान राशे दी जाएगी जिसका उपयोग ग्राम पंचायतों और नगरी वाडों में सामाजिक गतिवीदियों, सांस्कृतिक गतिवीदियों, खेल गतिवीदियों और साशन की योजनाओं को जन जन तक पहुचान के लिए किया जा सकेगा और इसके साथ बढ़ते हैं अगले क्रम की ओर और उद्बोधन के लिए पूरे सम्मान और तालियों की आवास के साथ हम सादर आमंत्रित करते हैं माननी मुख्यमंत्री श्री बुपेश बगेल जी को माननी मुख्यमंत्री श्री बुपेश बगेल आमंत्रित हैं उद्बोधन के लिए आदरनी डाक्टर चरंदास महन जी, आदरनी भाई मुहम्मद अकबर जी, आदरनी रवीन चोबे जी, आदरनी तामरदस्थ साहो जी, आदरनी टिया सिंग्दे जी, डाक्टर प्रेमसाज तेकाम जी, कवासी लखमा जी, सी कुमार डेरे जी, अनीला भेडिया जी, जैसिंग जी गुरु रूत कुमार जी उमेश पतेल जी अमर जीत भगत जी मौन मरकाम जी और मंच में उपस्ति सभी साथीगण आदेडे भाई मनोज बंडावी जी और सभी उपस्ति भाईयों बहनों या साथ्यों और सभी पत्रकार साथीगण आज का दिन चत्तिस गड़ के लिए बहुत बड़ा दिन है हमने सच्चे लोग कल्यानकारी राज बनाने की दिसा में एक कदम और बढ़ा लिया है राहूल गांधी जी जब एक वर्सपूर जब राजी गांधी किसान नय योजना के पहली किस्त के वीतरन कायरकम में सामिल हुए थे तो उन्होंने चिंता प्रकट की थी खेती का काम करने वाले भूमिहीन मज़़ूरों को फायदा कैसे पहुचाया जाए और आज वाद दिन है जिसमें राजी राहूल गांधी जी के हाथों से आज साड़े तीन लाख भूमिहीन ग्रामिन स्रमिक स्रमिकों को राजी गांधी भूमिहीन स्रमिक योजना के तहट जो वार्सिक छह हजार मिलना है उसमें से पहले किस दो हजार के रासी उनके खातों में अंतरित की गई है ये पूरे देश के लिए देश में पाला हुदारण और ये सुखत संयोग भी है आदर्णी राहूल जी के आज से सोला साल पहले यूपिय सरकार में आज ही के दिन महात्मा गांधी रोजगार गारेंटी योजना के भी सुरुवात हुई थी तो आज रोजगार गारेंटी योजना सुरुवे सोला वरस हो गए ये सुखत संयोग है कि गरीबों के लिए यूपिय सरकार ने उस समय दुनिया के सबसे बड़ी योजना के सुरुवात की थी और आज गरीबों के लिए भूमी ही शमीकों के लिए ये योजना के सुरुवात आज राहुल गांधी जी के हाथों संपन हुआ अधरनी साथियो इस योजना में जो खेती में काम करने वाले मजदूर है गांग के उसके साथ जो बढ़ाई है लोहार है पौनी पसारी है धिन के पास भी कोई जमीन नहीं है उन सब को ये रासी मिलेगी राहुल जी हमेशा देश क्यार से बेवस्थाग पर चिंते ब्यक्त करते हुए अपने भाशनों में हमेशा इस बात को कहते हैं कि आम जनता के जीव में पैसा जाना चाहिए और जब राहुल जी दो हजार अठारा के पहले जब आये थे तब भी उन्होंने हमसे यही कहा था कि आम जनता को लगना चाहिए हर वर्ग को लगना चाहिए कि हमारी सरकार है उसके हिसाब से कारकम बनना चाहिए और आज मुझे बताते हुए प्रसंदता हो रही है कि राहुल जी कि वो उक्ती जिसमें उन्होंने कहा कि जनता की सिती तब सुधरेगी जब उनके जेव में पैसा जाएगा जब लोगों की क्रेश रक्ती बढ़ेगी और आज 36 गड़ सरकार लगातार उस जिसमें काम कर रही है आपको मैं बताना चाहूंगा पिछले तीन वर्सों में आम जनता के जेव में इनके अनवे हजार करोर रुपिया पहुचा है इनके अनवे हजार करोर रुपिया राजी गानी किसान नयययोजना के तहट अभी दो साल में 5 पहँच अजार पांसो सत्तियस करोर रुपिया गोधन नयययोजना के तहट 180 करोर रुपिया धान खरिदी के माद्यम से 59 अचजार करोर रुपिया किसान कर्ज माभी 9000 करोड रुपिया लगू उन उपज खरीदी 313 करोड रुपिया गन्ना खरीदी 300 करोड रुपिया सौसायता समों के कर्ज माभी 11 करोड रुपिया बिजली विल हाव के तहट 2700 करोड रुपिया किसानों के पंक बिजली पिल के सबसीडी के रूप में 8100 करोर रूपिया एकल बक्ती कनेक्सन वाले को 600 करोर रूपिया और मुख्य मंत्री खाद्यान साहता योजने के तहट 9152 करोर रूपिया और आज भूमिन क्रिसी मज़़ूनों को नयायरासी के रूप में आज 71 करोर रूपिया जारी किया गया है अधरनी साथियो एक तरफ देश में मंदी रहा दूसरे तरफ केंद्र सरकार के गलत नीतियां जिसमें नोट बंदी जियस्टी और लागडाउन के कारण से आम जनता के जेब में जेब से पैसा खाली हो गया था किसान हो मजदूर हो अधवासी हो अनसुची जाती के लोग हो गाउं के रहने वाले हो चाहर के रहने वाले हो चाहे ब्यापार करने वाले लोग हो चाहे ठेला खूमचा चलाने वाले लोग हो उनके जेब में पैसा बिलकुल नहीं था देश में मंदी जरूर रहा है लेकिन राहुल जी के निर्देश पर 36 गड़ सरकार जो काम कर रही है 36 गड़ में कोई मंदी नहीं इस बात को मैं दावे के साथ कह सकता हूँ राहुल जी आपके निर्देश पर हमने 25 सर रुपय कुंटल में धान खरीदी शुरू किया था किसानों के कजमा भी दो घंटे के भीतर में कर दिया था लेकिन केंडर सरकार अडिक रही कि किसानों के जेब में पैसा नहीं जाना चाहिए उनका कहना था समर्थल मुल्य से एक रुपया भी अधिक नहीं मिलना चाहिए नहीं तो आपका चावल नहीं करीदेंगे और आधरनी राहुल जी आपके एसी पही सब बैटे हैं मंत्री मंडल के साथ ही हमारे जो साथ ही सब बैटे हैं हमने हिम्मत नहीं हारी हमने कहा राहुल जी पचीस रुपया बोले हैं उसे एक रुपया भी कम हम किसानों को नहीं देने देंगे और तीन साल से पचीस सो रूपया मिल रहा है हमने राजिय गानी किसान नहीं जना सुरवात की ना हज़ार रूपया प्रतिय कर देश में कोई सरकार नहीं है जो इनपूर्ट सबसीडी ना हज़ार रूपया दे रहा हो केंदर सरकार कभी FCI में चावल नहीं जमा करते हैं कभी और वहाना करते हर प्रकार से अड़ंगड आलने का काम केंदर सरकार ने किया है लेकिन चत्तिस गड़ में जो किसानों से आपने वादख किया है उसे हम पीछे उसे पीछे नहीं आर सकते और यही कारण है कि आज 36 गड़ के किसान खुसाल है मैं ये भी बताना चाहूंगा भारती जन्ता पार्टी के सासन में 17 लाख किसान खेती करते थे धान के रेजिस्टेसन कराया थे 22 लाख एक्टेर में खेती होती थे उसका रेजिस्टेसन हुआ था लेकिन आपने जो 25 रुपया देने का बादक किया उसका असर क्या हुआ उसका असर ये हुआ कि आज कहां 17 लाख किसान और धान खरीदी 17 लाख क्विंटल और आज 17 लाख किसान से बढ़के 22 लाख हो गए 5 लाख किसान बढ़े खेती के रगवा 22 लाख से बढ़के 30 लाख हेक्टियर 8 लाख हेक्टियर में ब्रिदी और उधान के उत्पादन पहले 70 लाख अब वो एक करोड मिट्री टन एक करोड साल लाख मिट्री टन इस साल खड़ीदी के सरकार बनी 80 लाख दूसरे साल 83 लाख तीसरे साल 92 लाख और इस साल एक करोड मिट्री टन दान के खड़ीदी ये रिकार्ड खड़ीदी कभी नहीं हुआ था तो आज चत्तिस गड़ के अन्नदाता खुसाल हैं देश की किसान भले आंदोलन रत हैं लेकिन चत्तिस गड़ के किसान खुसाल है को बताना चाहूंगा इस साल हमने कोदो कुटकी रागी अरहर और तमाम प्रकार के बरसाथ में होने वाई फस्दों को भी इसके दाइरे में लाया है हमने आज उत्तर प्रदेश चाहे अन्ने प्रदेशों में गाय के नाम से खेती करना मुश्किल हो गया है गाय के नाम से राजनिती लोग करते हैं लेकिन आज फसल बचाना चुटा जानोरों से फसल बचाना बड़ा कठीन हो गया है लेकिन चत्तिस गड़ में गोधन नया योजना सुरुआत की आज दो लाख पसुपालकों से जिसमें से इनके अनबे हजार भूमीन है और उसमें से पैतालिस प्रस्त केवल महिलाएं हैं और इन दो लाख पसुपालकों से हमने एक सट लाख कुटल गोबर खरीदा और उनके खाते में 122 करोर रूपया पहुचा दिया है वर्मी कमपोट्स से ACG ग्रूप को फायदा हो रहा है D.A.P के लिए परसानी हो रही लेकिन 36 गड़ में जो वर्मी कमपोट्स मिला के खेती कर रहा है तो आज हम जैविक खेती के तरफ 36 गड़ आगे बढ़ रहा है अधर्णी साथियो और वर्मी कमपोट्स से लाभांस भी लगातार हम गठां समीती को 45 करोड और महिला सासाहता समू को 29 करोड रूपय हमने दिया है लगून पज पूरे देश का 44 प्रसत के वज 36 गड़ में आज आपने इस्टाल में देखा किस प्रकार के बस्तर से सरगुजा तक के हमारे बनवासी हमारे अदवासी भाई बहन किस प्रकार से वहां लगून पच संग्रा कर रहे हैं और उसका वेली डिसन करके पैसा कमा रहे हैं और यहां के उत्पाद हिंदुस्तान के कौने कौने में पहुंच रहा है जो दंतेवाड़ा जो बस्तर नकसली के गड़ के नाम से जाना जाता है आज दंतेवाड़ा का जो कपड़ा है देनेक्स ब्राइंड के नाम से पूरे देस और दुनिया में पहुँच रहा है आज पहचान हमारी बदली है कोड़ा नार के जो आप तिकुर सेख आपने बड़े स्वाध के साथ उसके केक आपने खाया अधर्णी साथियो बस्तर के विकास के लिए जस्पूर के विकास के लिए हमने टी और काफी बोर्ड भी बनाया है वहाँ आप काफी और चायक उत्पादन होना शुरू होगा है हमने बस्तर काफी कभी स्वाध आधर्णी राहुल जी को उसके स्वाध कराया है आपने बस्तर काफी का अनंद लिया है आधर्णी साथियो मैं इस आसर पर कहना चाहता हूँ कि लगातार स्वासायता समू के माध्यम से लगातार लोगों को रोजगार एक तरफ राहुल जी लगातार रोजगार के बात करते हैं मुझे बताते हैं खुसी है कि चट्टिस गड़ में दो लाग अस्टी हजार लोगों को सास की नौक्रियां दी गई है पिछले तीन साल में पांच लाग युआओं को जोडने का काम हमने किया है जिसमें चौदा लाग परवारों को जो तेंदु पत्ता संग्रहाख है उसका लाग दिलाने का काम 26 लाग परवारों को मरेगा के तहट और साथ ही नौजवानों के लिए भी रोजगार के बेवास था अब पी डाबलोडी और दूसरे वभागों में उसे ठेका लेना है तो हमारे जो पीडाली वभाग में 여기 के उसके हो कि चाहे वाग einen किया हो ईसे बीस लाग से एक करोड तक के कांब उनको दिया जारा पांच सजार लोगों ने इसका रेजिस्रेशन कराया है इस प आज ये भी मैं आपको बताना चाहूँगा आज इस मंच के माद्धम से राजी यो मितान कलब जो लगभग 11,000 हमारे पंचायते हैं सहरी छेत्र में हर वार्ड में राजी यो मितान कलब का गठन किया गया है तो कुल 13,000 से अधिक यो मितान कलब का गठन किया गया है और प्रतेक कलब को हर तिमाही में पच्चीस हजार जाने के एक साल में एक कलब को एक लाख रुपिया दिया जाएगा जहां वहां के समाजी और सांस्कृतिक कारकम, खेल कूद और अन्य प्रकार के गत्विदियां संचालित की जाएगी और सांति सांत रोजगार से लोगों को कैसे जोड़ा जाए उस दिसा में इस कलब का बहुत महत्वपूर भूमका होगी तो हमारी कोशिश यही है व्याओं को जादा जादा लोगों को रोजगार समझोड सकें यह हमारा प्रयास और आज आज आपके हातों से सेवा ग्राम जो हमारे राजधानी में नया सेवा ग्राम का सिला नयास आपके हातों से हुआ ससत्तर एकड में वो बनेगा और गांधी जी के उस सपने हैं गांधी जी जो बताय रस्ते हैं उससे आगे चलकर समाजी ख्षेत्र में आर्थी ख्षेत्र में सेक्षणी ख्षेत्र में इस ख्षे रहा हैं दूसरी तरफ जो ताकत है उस समाज को जोड़ने का काम कर रहा है और आदर नी राहूल जी किया है नेतृत में पुरे हिंदुस्तान को हम जोड़ने का काम करेंगे उसमें एक आसेवा ग्राम के आज इस्थापना के लिए सिला नास हमने किया है और उसे के साथ साथ एक और बड़ा काम जो 1972 में तत्कालिन प्रधान मंत्री इंद्रा जी ने सहीदों के नाम जवानों के नाम इंडिया गेट में जो अमर जवान जोती कि स्थापना की थी जो लौब पिछले 50 साल से हनुमरत जल रहा था आज ये सरकार ने उसे बुझा दिया है 36 गड़ के जवानों ने भी इस देश के लिए खून बाया है उनके इस मिती में 36 गड़ में अमर जवान जोती कि स्थापना की जाएगी जिसा से लैनाज आपके करकामलोस हुआ है मैं बहुत ज़्यादा कहने को तो बहुत सारी बाते हैं लेकिन समय बहुत बहुत हो चुका है रहुल जी भी सुनना है दूसरा हमारे देश बर के गांधियन आया है उनके भी उनके पास भी जाना है लाट के लोग सवाम भी राहुल जी को वहां समलित होना है इसलिए और बहुत ज़्यादा ना कहते हुए राहुल जी के प्रती मैं हिर्दाय से धन्यवाद देता हूँ कि श्रमिकों के लिए जो योजना बनी है पूरे देश में उन्ही के प्रेड़ना से बनी जिसका आज पहले किस्त का वितरन और राहुल जी ने जो चिंता व्यक्त की थी कि हमर जवान जोती जब हम आएंगे तो फिर से जलाएंगे कादर ने राहुल जी निश्चित रूप से दोजार चोबीस का समय आपका है दिल्ली में तो जलेगा लेकिन उसके पहले आपके करकामलों से 36 गड़ में उसके से लैन नास के हैं और आप ही कहां से हम प्रज्यूलित कराएंगे ये मैं आपसे वादा करता हूँ और तीसरा लगातार समाजिक समरस्ता के लिए एक तो के लिए भाई चाहरा के लिए निरंतर आप लगातार दिन रात काम करते रहते हैं तो उसके लिए सेवा ग्राम के स्थापना आपने की ये तीन बड़े काम आज तीन फरवरी को मरेगा के सोलवी वर्सगांड पर आज एक नया काम की सुरवात आपके करकमलोस हुआ है इसके लिए मैं समाजता हूँ ये चछतिस गड़ के लिए एतिहासिक दीन है पुरे देश के लिए भी ये प्रेड़ना का काम करेगा इनी सब्दों के साथ आप आगमन का अभिनंदन और स्वागत करते हुए अपनी वाणी के विराम देता हूँ धन्यवाद जय एन जय चतिस गड़ा धन्यवाद माननी मुक्य मंत्री मोहदय आपका एक एक शब्द खुशहाली और विकास की और अग्रसर होते गड़बो नवाच्छ तीस गड़ की परिकलपना को साकार करता है और अब अवसर है आज के कारेकरम के माननी मुक्यतिति को सुनने का उनके उद्बोधन का हम आबंत्रित करते हैं सांसर्च श्री राहूल गांधी जी आज के कारेकरम के मुक्यतिति मोहदय को उनके उद्बोधन के लिए चीफ मिनिस्टर श्री भुपेश बगेल जी श्री मोहन मरकाम जी श्री टियस सिंग्देव जी साहू जी चरंदास महंत जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट सीनियर नेता मेंबर्ज ओफ पार्लेमेंट एमेलेज प्यारे कार्यकरता भाईयों और बहनों आप सब का आज मैं बहुत स्वागत करता हूँ कल मैंने लोकसभा में एक भाशन किया और उसमें कहा कि हिंदुस्तान के सामने दो तीन बहुत बड़ी चुनोतियां है बीजेपी और उनकी विचारधारा हमारे प्यारे देश को खत्रे की ओर ले जा रही है और मैंने कल पार्लिमंट में ये समझाया और आज भी मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ खत्रा किस बात का है सबसे पहला खत्रा भयांकर खत्रा बीजेपी आज एक देश को दो देशों में बाट रहा है दो नए देश बनाए जा रहे हैं एक देश चुने हुए अरब पतियों का उस देश में हवाई जहाज हाई टेकनोलिजी धन स्टॉक मार्केट का पैसा उस देश में जो भी आप चाहते हैं जितना भी देश का धन आप चाहते हो आप ले सकते हो और दूसरा देश हमारे प्यारे देश वासियों का करोणों लोगों का देश एक अमीर देश सो दो सो पांच सो लोगों का और एक गरीब देश हिंदुस्तान के करोणों लोगों का यह सोचते हैं दो देश बनाने से जो गरीबों का देश है वो शान्त बैठा रहेगा वो सोचते हैं कि गरीबों में शक्ति नहीं है सोचते हैं कि हिंदुस्तान का गरीब डड़ता है मगर हिंदुस्तान का गरीब किसी से नहीं ड़ता है और अगर इस हिंदुस्तान को किसी ने यहां तक पहुँचाया है जो ये बात करते रहते हैं 70 साल में क्या हुआ अगर इस देश में प्रगती हुई है तरक्की हुई है तो ये किसी पार्टी की देन नहीं है ये हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के मजदूर हिंदुस्तान के गरीब लोगों की देन है तो जब यह सवाल पूछते हैं सतर साल में क्या हुआ यह हमारे किसानों का उनके माता-पिताओं का हमारे मजदूरों का हमारे कारेगरों का हमारे छोटे बिजनिस वालों का अपमान करते हैं कॉंग्रेस पार्टी का अपमान नहीं करते हैं बहुत कुछ हुआ बहुत बदलाव आया किस ने किया हिंदुस्तान की गरीब जंता ने अपना खून पसीना देकर बदला दिया और आज ये चाहते हैं कि जिन लोगों ने इस देश को बनाया जिन करोडों लोगों ने इस देश को बनाया उनको परे कर दिया जाए और 100-200 लोगों को देश का पूरा का पूरा धन पकड़ा दिया जाए मैं आपको सिर्फ एक आकड़ा देना चाहता हूँ और इसको आप अच्छी तरह सुनिए हिंदुस्तान के सो सबसे अमीर लोगों के पास हिंदुस्तान के 40 प्रतिशद लोगों से जादा धन है जितना धन हिंदुस्तान की 40 प्रतिशद अबादी के पास है उतना धन आज के नरेंद्र मोदी जी के सरकार के नीचे सो लोगों के पास उतना धन है एक तरफ सो लोग, दूसरी तरफ 40 प्रतिशद हिंदुस्तान, 40 प्रतिशद लोग भूके मरें, रोजगार धूनते भटकते जाएं, और नरेंद्र मोदी जी के 5-10 उद्योग पति मित्र, देश का पूरा का पूरा धन अपनी जिब में डालें, ऐसा हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए, और ऐसा हिंदुस्तान हम होने ही नहीं देंगे, अगर इस देश में प्रगति होगी, तो सब की प्रगति होगी, दो, तीन, चार, पाँच उद्योग पतियों की नहीं, सब की होगी, ये हम में और उनमें फरक है, और आज, 36 गड़ में, हम बहुत बड़ा, कदम उठाने जा रहे हैं, हमने आपसे पहले वाइदा किया था, 2,500 रुपे, चाहे कुछ भी हो जाए, 36 गड़ के किसान को मिलेगा, और हमने कर के दिखाया है, और चुनाओ के समय, हमने नेताओं से बात की थी, और उस समय हमने कहा था, कि किसान के साथ, हमारे प्यारे मजदूर भी काम करते हैं, और अगर हम किसानों की मदद करते हैं, तो फिर हमें 36 गड़ के गरीब मजदूरों की भी मदद करनी पड़ेगी, और ये पहला कदम है, ये मत सोचिए, 36 गड़ के गरीब लोगों को ये नहीं सोचना चाहिए कि बात यहीं अटक जाएगी, बात यहां नहीं अटकेगी, ये पहला कदम है, आपका धन है, ये धन हम आपको वापिस दे रहे हैं, चीफ पिनिस्टर ने कहा, 6,000 रुपए साल के, तीन किष्टों में, भगेल जी थोड़ा बढ़ा दीजिए, थोड़ा से बढ़ा दीजिए, हां, मतलब, मेरा काम, बात को थोड़ा और आगे बढ़ाने का है, देखिए, अच्छा लगता है, जब किसान, जब सुनने को मिलता है, कि 36 गड़ में हमने किसान की मदद की, और एक दम, पूरे प्रदेश को फाइदा हुआ, वो पैसा, जो 2,500 रुपए, वो जाया नहीं हुआ, वो हमने किसान को दिया, और किसान ने, जो रोज किसान ज़ादू करता है, अपने कून पसीने के साथ, किसान ने ज़ादू किया, और 36 गड़ का जो धान का प्रड़क्शन था, एक दम से बढ़ गया, पूरे प्रदेश को फाइदा हुआ, हमने 2-3 लोगों को नहीं दिया, हमने 2-3 उद्योग पतियों को लाको करोड रुपए नहीं दिया, हमने 36 गड़ के हर किसान को उसकी मेहनत का सही दाम दिया, और वो ही काम हम आज 36 गड़ के मजदूरों के लिए कर रहे हैं, इस प्रोग्राइम से 3,55,000 हमारे मजदूर भाईयों बहनों को सीधा फाइदा मिलेगा, उनकी जिन्दगी, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिलकुल आसान हो जाएगी, मगर जो उनके कंदे पर बोज़ है, वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, मैंने अपने भाशन में दूसरी बात भी कही, पहली बात मैंने कही थी कि देखिए आप दो हिंदूस्तान बना रहे हैं, एक चार-पाँच उद्योग पतियों का, और दूसरा कुडोडो हिंदूस्तान का, हम ये नहीं होने देंगे, और मैंने दूसरी बात कही, कि ये देश एक गुलदस्ता जैसा है, इसमें अलग-अलग विचार धाराएं हैं, चत्तिस गड़ में आपकी अलग सोच है, भाशाएं हैं, इतिहास है, कल्चर है, हिस्ट्री है, टमिल नाडू में अलग है, उत्तर प्रदेश में अलग है, नागा लैंड, मीज और राम, मनिपूर में अलग है, मकर हिंदूस्तान, किसी एक सोच का नहीं है, अगर हम ये कहें, कि हिंदूस्तान में, सिर्फ चत्तिस गड़ की सोच रहनी चाहिए, तो ये गल्थ होगा, अगर हम ये कहें, कि हिंदूस्तान में, सिर्फ एक प्रदेश की, या एक विचार धारा, कि सोच होगी, तो ये गलत है और इससे देश का नुकसान होता है बीजे भी चाहती है आरेसस चाहती है कि उनकी विचारधारा जो हिंदुस्तान में एक विचारधारा है हजारों और विचारधारा है उनकी एक विचारधारा है वो चाहते हैं कि एक विचारधारा इस देश के सब प्रदेशों पर सब भाषाओं पर सब इतिहास पर सब हिस्ट्री पर एक विचारधारा का राज हो और मैंने कल पार्लिमेंट में कहा ये कभी नहीं हो सकता है 36 गड़ को 36 गड़ के लोगों को कैसे जीना चाहिए 36 गड़ के आदिवासियों का जंगल के साथ क्या रिष्टा होना चाहिए 36 गड़ के किसानों का अपने खेट से क्या रिष्टा होना चाहिए वो महराश्टर के लोग उत्तर प्रदेश के लोग नहीं बता सकते उनको मालूम ही नहीं और जैसे महराश्टर के लोग आपको नहीं बता सकते वैसे ही आप विधर्बा में जाके महराष्टा के किसान को नहीं बता सकते कि भैया आपको इस प्रकार से जीना चाहिए वो उसका हक है ये आपका हक है और ये जो गुलदस्ता है ये ही हमारा देश ये जो अलग-अलग सोच है अलग-अलग विचार धारा हैं प्यार की भाईचारे की जो भावना है इसी को हम हिंदुस्तान कहते हैं और इसी हिंदुस्तान पर बीजेपी आकरमन कर रही है और हम ये आकरमन का विरोध करेंगे और बीजेपी को जो सच्चा हिंदुस्तान है वो कॉंग्रेस पार्टी दिखाएगे हिंदुस्तान के अंदर इन्होंने नफरत फिला दिये एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लड़ाते हैं एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाते हैं और बहार हिंदुस्तान के बहार जो शक्तिया हैं वो हमारी और देखती हैं और कहती हैं कि हिंदुस्तान कमजोर हो रहा है चाइना की सेना लड़ाक में इसी लिए गुस्पाई कि बीजेपी ने हमारे प्रधान मंत्री ने उनके घुसने के बाद देश को कहा कि कोई अंदर नहीं आया मेरा कहना है हमारा काम देश भक्ती का काम देश को मजबूत करने का होता है देश के गरीब लोगों की मदद करने का होता है देश को एक साथ जोडने का होता है नफरत फैलाने का नहीं देश को कमजोर करने का नहीं और इसी लिए यह विचारधारा की लड़ाई है यह एक पार्टी और दूसरी पार्टी के बीच में लड़ाई नहीं है यह विचारधारा की लड़ाई है चतिसगण में नैशनल लेवल पर सबसे बड़े उद्योगपतियों की मदद होती है मगर जो हमारा स्मॉलर मीडियम इंडस्ट्री वाला है जो छोटा वियापारी है उसको नोट बंदी गलक GST करोना के समय मदद नहीं दी जाती है और इसलिए मुझे काफी खुशे हुई कि आज जो आपने मुझे दिखाया हर डिस्ट्रिक्ट से जो आपके प्रॉडक्ट्स है जो आपका ग्यान है जो आपकी हिस्ट्री है जो आप अपने हातों से बनाते हो उसको बनाने में सरकार आपकी पूरी मदद करने की कोशिश कर रही है हर डिस्ट्रिक्ट में जो आपकी स्किल्स है सरकार उसको डिवेलप करने का काम कर रही है और मैं चाहता हूँ चीफ मिनिस्टर जी चखने को मिली ये सिर्फ आप 36 गड़ के लोगों को मत चखाईए ये सिर्फ आप हिंदुस्तान के लोगों को मत चखाईए ये आप पूरी दुनिया को 36 गड़ का जो जादू है ये आप पूरी दुनिया को दिखाईए पूरी दुनिया को चखाईए और मैं सरकार के सब मंत्रियों को बधाई देता हूँ कि आप 36 गड़ के लिए काम कर रहे हो और मैं चाहता हूँ कि जो आपके डिस्ट्रिक्स में जंता की मदद का काम हो रहा है उसमें आप जाके जंता के बीच में जाके गहराई से शामिल हो कॉंग्रेस पार्टी का भी फाइदा होगा आपका भी फाइदा होगा 36 गड़ की जंता का भी फाइदा होगा आपने आज मुझे यहां बुलाया मेरी बात इतनी प्यार से आपने सुनी इसके लिए मैं आपको बिल से धन्यवाद करता हूँ नमस्कार जैहिन हार्दीक धन्यवाद आपका श्री राहुल गांधी जी आपने अपने प्रेरक संबोधन में वर्तमान भारत के जिन ज्वलन्त मुद्दों की बात की है उसे सही दिशा में लाने की ओर और 36 गड़ को विकास की नई राह नई दिशा की ओर आगे बढ़ाने में 36 गड़ का जन जन कृत संकल पित हुआ है और इसी के साथ माननी मुख्य अतिती मौहदै को इस्मृती चिन भेट करने के लिए हम आमंतृत करते हैं माननी मुख्य मंतरी मौहदै को च्छतीजगर का राज की विरिख्ष सल्फी ट्री बेल मैटल से निर्मित आपको भेट किया जा रहा है जो कि 36 गड़ राज के सुदूर बस्तर अंचल के हस्त शिल्पियों द्वाला निर्मित किया गया है ये हस्त शिल्प भेट किया गया और मंचस्त अतिती गणों को इस्मृति चिन भेट करने के लिए हम आमंत्रित करते हैं सचीव राजस्व एवं आप्राप्रबंधन, खेल और युवा कल्यान, सचीव परटन एवं संस्कृति, संचालक भू अभी लेग एवं संचालक संस्कृति एवं पुरा तट्वन 36 गण की कला को प्रदर्शित करता हुआ या स्मृति चन सभी अतीतियों को प्रेशित करते हुए और इसे के साथ हम आभार प्रदर्शन के लिए साधर आमंत्रित करते हैं माननी श्रीटीय सिहदेव जी, मंत्री पंचायत एवं ग्रामिन विकास, लोग स्वास्थ एवं परिवार कल्यान, चकित्सा शिक्छा, योजना आर्थिक एवं संखिकी, एवं भी सूत्री कार्यार नुएन आदर्निय राहूल गांधी जी, 36 गड़ के सम्मानिय मुख्यमंत्री, हमारे टीम के कप्तान, भाई भुवेश बगेल जी, प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष, सम्मानिय मोहन मरकाम जी, ओल इंडिया कॉंग्रेस कमिटी के 36गड़ के प्रभारी सचिव, सम्मानिय सबगिरी उलका जी, सम्मानिय चंदन यादव जी, मंज पे उपस्तित, हमारे स्पीकर चरंदाज जी महन, हमारे वरिष्तर मंत्री मंडल के साथी ताम रधज साहू जी, मंत्री मंडल के सभी उपस्तित सदसिगन, वरिष्ट पार्टी के पदादिकारी संसिदिय सचिव, सांसत, विधायक पार्टी के विभिन, संगठनों के आए हुए साथी आदिर्णी राहुल जी, हम अत्यनता भारी हैं यह बहुत ही वियस्त आपके कारिक्रम में आपने 36 गड़ को समय दिया और आज हमारे बीच में आकर आपने हमारा कमिट्मेंट 36 गड़ के लिए पुनर जीवित किया चुनाओ के समय जो आपने हमें लक्ष दिये थे आपकी एक सोच थी कि हर व्यक्ति को साल में नियुन्तम इतनी आमदनी होनी चाहिए परिवार को इतनी आमदनी होनी चाहिए और हमारे कप्तान की अगवाई में मुख्यमंत्री भुपेश बगेल जी की अगवाई में सभी साथियों के योगदान से हर प्रयास बस्तर की इमली हो तेंदुपत्ता हो गोधन या योजना हो किसानों को सहयोग हो काजू की खेती हो चावल की खेती हो जो भी पूरे काम सोसाहता समू के माध्यम से हर काम जो 36 गड़ में हो रहा है वो एक ही उद्देश की पूर्ती के लिए ये सरकार कर रही है कि हमारे परिवारों की आमदनी नियुन्तम एक सर पे पहुंसनी चाहिए ताकि फिर आर्थिक और समाजिक नयाए उन्हें मिल सके आप सभी यहां उपस्तित हुए आप सभी को बहुत बहुत अभार और अंत में भुपेश भाई ने एक सालगिरा की हमें याद दिलाए एक और सालगिरा की मैं याद दिला रहा हूं और मैं चाहुंगा कि आप सब ताली बजाएके अभिवादन हमारे मुखि-मंत्री जी का करेंगे आज भुपेश भाई और भावी जी के सालगिरा का भी दिन है तो भुपेश भाई को और बहु को बहुत बहुत बढ़ाई बहुत शुबकामना है धन्यवाद रहुल जी आपने जो आने वाले दिनों की सोज की बुनियाद बनेगी जो तीन बिंदू आपने पार्लिमेंट में उठाए वो हमको आगे दिशा दिखाएंगे धन्यवाद, जैहिन, जैच्छतिसगण बहुत-बहुत आभार आपका माननी स्वास्तमंत्री जी श्री स्टीय सिहदेव जी और अब मंच पर उपस्तित सभी अतिथी गंड आगे बढ़ रहे हैं गांधिवादी विचारा के वंभूमी ही इन क्रिशिक मस्दूरों के साथ पंगत में बैठ कर दोपहर का भोवजन लेने के लिए और साथ ही मंच पर अब तयारी हो रही है अन्य सांस्कृतिक कारिक्रमों की प्रस्तूती की तो कुछी देर में यहां पर चतीस गड़ की कलास अभ्यता संस्कृती को प्रदर्शित करती हुई सुन्दर सांस्कृतिक प्रस्तूतियां यहां पर दी जाएंगी जिसका सभी दर्शक इसका आनन्द उठाएंगे और अपनी प्रस्तुती के लिए हम जोरदार तालियों के आवास के साथ आमंत्रित करते हैं लोग कलाकार आरू साहू को आरू साहू और उनके समू के सदस्य मंच पर आमंत्रित है इस प्रथम सत्र के आयोजन के पश्चात सांस्क्रतिक प्रस्तुतियों का आयोजन होना है जिसमें आप आरू साहू के बाद चतीजगड के सूप्रसिद लोग गायक रंग जांजर के श्री सुनील तिवारी जी और उनके सदस्यों को सुनेंगे और उसके बाद लोक रंग अरजुन्दा की प्रस्तुति होगी जिसमें चतीजगड के की लोक कलाओं की छवी उसकी छटा आपको देखने को मिलेगी अज़ग जनके सब्सक्राइब करने करें लोक मिलेगी ऑर इसासे में बना रहें सब्सक्राइब और अज़गो आपको हुआ तो अर्ब कर दो गुर्टारा है तो आपनिठा आपित्अनाइब शौह जाओ कंपक्प्रेप्ट यह लुपर भी जाओ भी जाओ इस बीलो चुह सुझ भी बातर शुल्य पिकम्जर्म भी तर शुजर्दीयो प्राइव दिना रहती भी प्राइव थीट सुझा नहीं। जडिए करें प्सक्राइब मेंट है तो आईए हम देखते हैं उसी योजना का एक छोटा सा स्वरूप वृत्य चित्र के माध्यम से झाल है झाल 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 सत्रहुई शताबदी में मिले इन बंदरों की मुर्तियां रखी हुई हैं और सिर्फ यही नहीं हमारी प्राचीन सभ्यता, संस्कृति, कला और जीवन शैली के निशानिया धरोहर के रूप में इस संग्रहाले में मौजूद हैं है ना अमेजिंग? तो अगली बार अगर आप से कोई पूछे कि आपके चतीजगड में क्या खास है तो उन्हें ये सब जरूर बताएं जानिये अपने चतीजगड को, पहचानिये अपनी संस्कृति को, संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग चतीजगड शासन जैसिया राम श्री राम केवल आस्था ही नहीं है, बलकि वे जीवन की एक अवस्था और जीवन की आदर्ष व्यवस्था भी हैं जो रोम रोम में बसे हुए हैं, बस वही तो राम है, राम इस राश्र के प्राण है भारत से लेकर दुनिया के कई देशों में श्री राम को भगवान के रूप में पूजा जाता है लेकिन छतीजगड की शस्य श्यामला भूमी श्री राम को भाचे की रूप में पूझती है रायपूर से महज 27 किलोमिटर की दूरी पर इस्थित चंद्खुरी, माता कौशल्या की जन्म भूमी और श्री राम का ननिहाल है छतीजगड का प्राची नाम दक्षिन कोसल है दक्षिन कोसल एक ऐसी पवित्र धरा है जो उत्तर और दक्षिन दोनों क्षेत्र को जोडती है इसलिए छतीजगड को दक्षिना पथ भी कहा जाता है रगुकुल श्रीरोमनी श्री राम की जन्म भूमी अयोध्या है लेकिन 36 गड़ उनकी कर्म भूमी है 14 वर्ष के कठिन वनवास काल में 36 गड़ ने श्री राम को भांजे की रूप में पूर्ण प्रश्रय प्रदान किया और इसलिए श्री राम को अपनी मात्र भूमी से अधिक प्रियख 36 गड़ हो गया वनवास काल के दोरान अयोध्या से प्रयागराज, चित्रकूट, सत्ना गमन करते हुए श्री राम ने दक्षिन कोसल याने 36 गड़ के कोरिया जिले के भरतपुर पहुँचकर मवई नदी पार कर दंड कारणे में प्रवेश किया मवई नदी के तड़ पर बने प्राकृतिक गुफा मंदिर सीता मड़ी हरचोका में पहुच कर विश्राम किया इस तरह राम चंद्र जी के वनवास काल का 36 गड़ में पहला पड़ाओ भरतपुर के पास सीता मड़ी हरचोका को कहा जाता है कोरिया जिले का सीता मड़ी रामचंद्र जी के वनवास काल का पहला पड़ाओ माना जाता है नदी के किनारे इस स्थान पर गुफाओं में 17 कक्ष हैं जो सीता की रसोई के नाम से प्रसिद्ध हैं यही पर अत्रीमुनी के आश्रम में माता अंसुया ने सीता जी को नारी धर्म का ज्यान दिया था इस वज़े से इस क्षेत्र को सीता मड़ी के नाम से चाना जाता है पौरानिक और एतिहासिक ग्रंथों में रामगिरी परवत का उल्ले खाता है सरगुजा जिले का यही रामगिरी रामगड परवत है यहां इस हिद सीता बेंगरा जोगी मारा गुफा की रंगशाला को विश्व की सबसे प्राचीन रंगशाला माना जाता है कहा जाता है कि वंगमन काल में राम चंदर जी के साथ सीता जी ने यहां कुछ समय व्यतीत किया था इसलिए इस गुफा का नाम सीता बेंगरा पड़ा ये भी जन्शुती है कि श्री राम चंद्रजी ने जोगी तपस्वी के रूप में यहाँ पर कुछ समय व्यतीत किया था जांजीर चापा जिले में प्राप्रति जांजीर अग्वी नेर प्राप्रति लगदेग 250 अधरे प्राप सेटी में विले सकाव जायए है कि याल में प्राप कर सकावस्वी एस जीतिर को में प्राप्रति कि ढलनो प्रक घुड पर्दत सेपर लेसर किया गारे, विशन मेर जाला कि अब गल्च के लिए कि अज़के बाइब आप आफ यहां कि दर सामने अटिये ना सामने पीछे पीछे ना कारना पकड़िये ने यां यां यहां मुद्धि मानने ता है कि राजा दश्रत ने अपने तीनों रानियों से पुत्र प्राप्ति के लिए सिहावा से श्रेंगे रिशी को पुत्रेष्टी यग्य के लिए अयोध्या बुलाया था और उसी यग्य स्वरूप माता कौशल्या ने प्रभू श्री राम को जन्म दिया वन गमन करते हुए प्रभू श्री राम नारायन पाल से इंद्रावती नदी मार्ग से जग दलपूर पहुँचे यहां इस्थित पांच किलोमेटर लंबा और दो किलोमेटर जोड़ा विशाल दलपत जलाश है किसी समुद्र का आभास देता है इंद्रावती से गिरते हुए जलप्रपात के प्राकृतिक सौंदरे के कारण सिया राम का ये रमनी इस्थान रहा है माननेता है कि इसी इस्थान पर प्रभू श्री राम से मिलने हिमगिरी परवत से भगवान शिव पारवती आये थे दंडकारण एक शेत्र में भ्रहमन करते हुए श्री राम चंद्र दक्षिनापत जाते समय कोटमसर से आगे नदी मार्ग से सुकमा होकर ऐसे इस्थान पहुँचे जो उनके नाम से ही जाना जाता है इस पवित्र स्थल का नाम रामा राम है इसी के पास पहाड़ी पर श्री राम के पदचिन होने की किविदंती है ये भी जनशुती है कि यहाँ पर श्री राम ने भू देवी की पूजा की थी रामा राम में प्रसिद्ध चिटमिटिन मंदिर है 36 गर्ड नकेवल राम चंद्र की कर्मिस्थली है बलकि उनके जीवन संघर्षों की साक्षी भी है 36 गर्ड सरकार की सोच है कि मूल्य विहिन विकास न तो मनुश्यों के लिए कल्यान कारी हो सकता है और नहीं प्रकृती के लिए इसी पावनों देश के साथ माननी मुख्यमंत्री श्रीबुपेश बगहेल जी ने चंद्खुरी स्थित माता कोशल्या मंदिर के सौंदरी करण के लिए 22 दिसंबर 2019 को भूमी पुजन कर राम वंगबन परिटन परिपत के निर्मान की शुरुवात की है इस परिपत में आने वाले स्थानों को रामायन कालें थीन के अनुरूप सजाया और समारा जाएगा चतिसगर शासन की इस महत्वा कांख्षी योजना से भावी पीड़ी को अपनी सनातन संस्कृती से परिचित होने के अवसर के साथ ही देश-विदेश के परटकों को उचिस्तर की सुविधाएं भी प्राप्थ होंगी जैसिया राम चतिसगर नकेवल रगुकुल शिरुमनी श्री राम की कर्म स्थली है बलकि उनके वनवासकाल के संघर्षों की साक्षी भी है चतिसगर के जन जन के हृदय में विराजमान भाचा राम के वनगमन पत को सहेज ने समार ने और परटकों को उच्च इस्तरी सुविधा प्रदान करने के उदेश से मुख्यमंत्री भुपेश बगहेल जी ने चतिसगर के उत्तर में कोरिया से लेकर दक्षिन में सुक्मा तक राम वनगमन परटन परिपत निर्मान का संकल्प लिया है जिसका साकार रूप मर्यादा पुर्शोत्तम राम की जननी माता कोशल्या के धाम चन्खुरी में हम सब के सामने है राजधानी रायपुर से 27 किलोमेटर की दूरी पर 126 तालाबों से घीरे चन्खुरी में जलसेन तालाब के मध्य में लगभग आठवी शती इस्वी में निर्मित भारत का एक मात्र माता कोशल्या का मंदिर इस्थित है जिसमें बाल स्वरूप में भाचा राम मा कोशल्या की गोद में विराजमान है ये अध्भुत प्रतिमा इस मंदिर को दुरलब बनाती है 36 गड में राम वन्गमन परटन परिपत परियोजना के अंतरगत प्रथम चरण में चिन्धांकित नोई स्थलों में रामायन कारिन अविशेशों को सहेजने और परिटकों को उच्चेस्तरी सुविधा प्रदान करने का कारे प्रारम हो चुका है सैक्डों वर्षों पूर्व तक चंद्रपूरी यानि चंद्खुरी देवताओं की नगरी के रूप में चाना जाता था पुरातात्विक द्रिष्टी से भी महतोपूर्ण चंद्पूरी में सोमवंशी कालिन माता कोशल्या मंदिर परिसर के जिर्णोधार और स्वांदरी करण के प्रथम और द्विती चरण के कार्य पूर्ण कर लिए गये हैं जिसमें मुख्य रूप से जलसेन तालाप का गहरी करण करके एक आकरशक स्वरूप प्रदान किया गया है नवरात्री और अन्य आनुष्ठानिक अवसरों पर जियोत प्रजवलित करने के लिए जियोत कक्ष का निर्मान, घाट निर्मान, भव्य प्रवेश द्वार का निर्मान, लगभग 20 फिट उचाई का दीप इस्तंब निर्मित किया गया है किया गया है किया गया है किया है वादब लुपड़ा है? क्या है? उसे वाज़ कहा है? आपके खाले के लेक कर डाव है? अजय को झालाएं? बालबाल बालबाल लोगेज को पनाद बाजर तूपिस्टार गॉर चुर्ट क्टीज़ को पनाद के लिए लोगेज का लिए लोगेज वोगेज़ लोगेजि़ क्यों जा भॉगेज़ आट भूप सब्सक्टा कर दो एंगे हैं हलो, हलो, हलो ठार्णाप गिजर retirते की ऑते ही! कर दो कर दो कर दो वाल, को मा लोडित사 कर दो कि लाट कर दो कि औम हास वालो कर दो कर दो है नी टेस्ति है लूट जी हान जीन जीक हमां तो लूटते है वूट हान जीड़ा जीड हिए हमां तो लूट जुक तो लूट है मेरा थाली अकेले आरहा है, म्यूजिक नहीं है हलो, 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 छिक हालो वैलो हालो हालो हुल टो तो आफ किये से लंका ठाएजी आउ बोए रूख बाबूल के भाईया ता आमा कहां ले पाई जी आउ ये भाईया दीदी के रात लेका करो बाल नमा कहां हुए आउ का गहां थी मन्डोरा के भामधाई दीरे दीरे प्रक्सी दाके मुशिदाई दीरे दीरे आउ बादा के मुशिदाई दीरे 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 ये नाचन चिरी ओ ये नाचन चिनी ओ जुमा जुनके जमा जैम नाचन चिनी ये नाचन चिनी ओ जुमा जुनके जमा जैम नाचन चिनी परसे तुर पाउं तरी परसे तुर पाउं तरी रुप्या जनाचन बो ये नाचन चिनी ओ जुमा जुनके जमा जैम नाचन चिनी ये नाचन चिनी ओ जुमा जुनके जमा जैम नाचन चिनी ये ये नाचन चिनी कर से तुर परसे ये वाले नाचन म primary girls ये 설बालन का जान चिनी कम जाओं ये थे Сब्सक्त कर से तुमा जै नाचन तो तो किपो बिच्जड जिकए एंचन अलो ऑलो विक्की, वाइस कोड़ा सा इधर भी दे दिना, वाइस भ्राई है बिलकुल याथ चीक, चीक, पलू, पलू, चीक, पलू, चीक, पलू, पलू चीएण अधरनी सचीन राउजी इनके साथ साथ अधरनी प्रदीप सर्मा जी जो कि आज के इस संगोष्टी के प्रारम से अंत तक समझवेक हैं वक्ताब भी उन्होंने दिया है और सारंस वक्ताब भी उन्हें अभी देना है तो मेरा आप से आगरा है आप हमारी जो हमने जो बिवस्था की है उसका पालन करें ना आपको तकलीफ होगी ना हमें तकलीफ ह हुआ हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 से हम Sanda कर दो कर दो कर दो ने बोके लेजाने भाना या वो जो खटा-खटा से जाएगा हुआ हुआ दो लुट्स अप्राइड लुट्स पहले हुआ है अप्राइड हलो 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 घूट के ऩूट कूँ कूँ कछ एहा हुई हलो, हलो, हलो हलो चीक कि का बाल्ए भी यो और ते टन्सक्तुचंहरे गाैं वाक यिल्म पश्खा यह औरक भी कुल भड़ोचे अरक प्राव आना के पर भी कंपॉजिन कोरेगा suppressed हम ढ Zweegas कि अ या कर दो को एंग है कि अुटाइब जुटाइब एंग इंग एंग जा कर दो एंग है यहा इंग को एंग है एंग पार भा दो एंग झाल झाल पहला हुटे अगला हम अगला हुआ है कर दोग्पार सुड़ कर दो भीजया कि वा भाम किस लाम भीजया ओर्शें से लिग भीजया अईवार में गविए। अदे भीजया ओिजया गीजिए दोर्गाजी से किस ँड़ साथ नटी अग। इस एतिहासे पल के इस गौराव मजी जण के आईए हमारे मुख्यतिती मोहदय पधार चुकें एक बार जोरदार तालियों की गड़ड़ाहट के साथ हम माननी सांसद राहुल गांधी जी का स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं और उनके साथ ही हमारे 36 गड़ के मुख्य मंतरी अधरनी भूपेज बगिल जी हमारे विधान सभा अध्यक शरंदास महंती जी के साथ साथ हम अपने सभी मंतरी मंडल के सधस्यों से आगरा करते हैं कृप्या वे मंच पर अपना इस्थान गरहन करें साथ ही मैं जीन चार नाम को आमंतरित करता हूं दो स्री धरंपाल सेनि जी धरंपाल सेनि जी कृप्या मंच शेन हूं आदरनी वीभा गुपता जी आदरनी प्रधीप सर्मा जी संचीन राओ जी हमारे बीच गांधी अ अधरनी संचीन राओ जी गांधीवादी विचारक यूम चिनता आईए आज के इस एतिहासिक इस एतिहासिक पल पर आईए हम सरो प्रथम अपनी परंपरा के अनुरूब मानिनी मुख्यती थी राहुल गांधी जी का स्वागत करने का आगरह करते हैं मानिनी मुख्यमंत्री जी से चतीस गड़ का राज्य गमच्छा से कृप्या स्वागत अभिनंदन करेंगे करम को आगे बढ़ाते हुए मानिनी मुख्यमंत्री जी का स्वागत करने के लिए हम आमंत्रित करते हैं हमारे वनमंत्री महम्मद अक्बर जी से स्वागत के उपरान गांधी जी के प्री भजन इंद्रकला संगीत विश्व विद्याले के छात्र छात्र हैं तत्काल अपना वैश्णों जन्तों प्याने कहिए ये भजा नारम करें समय निर्धारित है तीन मिनट है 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 जब जब जने को देनी तर्वे ने तीर पराई जाने ने कर्दू के उपतार करें तूइए कर्दू के उपतार करें तूइए भन्यमिमान या मारिए पर इश्क जम्नो देने करिए सबर लूप मां सवनी बंदी कित्का मुटरी केंदी माच पाच वर देश लादी रम जन जनी केंदी पाच वर देश लादी केंदी समधिश्की रिष्णा टाली करस्वी जनी बंदी केंदी चलाद की बसरत के नावोने अरधन नम्र जाए वायू थे पाच वर देश लादी केंदी पाच वर देश लादी केंदी तुम्हे कारे करी तुई जन्जे अप्रिमांगे मां आए रे गांधी जी कहा करते थे पीर पराई जाने रे इसको बड़ी खुबसूरती के साथ प्रसुत किया आईए अब 36 गड़ का इतिहास जो रचा जा रहा है आज सेवा ग्राम के यहां स्थापना करने कई आधार सिला माननी राहूल गांधी जी ने की देखें सेवा ग्राम और धारना पर आधारित एक वृत्त चित्र का प्रदर्शन गांधी जी ने 1930 में डाड़ी आत्रा शुरू की तो उन्होंने देश आजाद होने पर ही साबर मती लोटने का निर्णा लिया कुछ समय जेल में बिताने के बाद वे 1934 में वर्धा आये और सेवा ग्राम की स्थापना की सेवा ग्राम उनकी साथकी, सच्चाई, एक्ता, शिक्षा, आत्म निर्भरता और स्थिर्ता जैसी विचार धारा का एक जीवन्त प्रतीक बन गया सेवा ग्राम के द्वार सभी के लिए खुले थे, बगहर व्यक्ति के जाती और धर्म की परवा किये भारत की आजादी के 75 साल बाद भी, एक्ता का विचार एक सदक प्रयास है ब्रामीर पुनर निर्मान का कार्य अभी भी प्रयासरत है और सपनों का भारत एक निरंदर प्रगती शील कार्य है इन बातों को सोचते हुए ये विचार आता है कि यदि आज गांधी जीवित होते तो वे किस तरह के भारत और किस तरह के विचारों के साथ खड़े होते इसी मौलिक विचार को ध्यान में रखते हुए माननियेश प्री राहुल गांधी जी एवं श्री भूपेश बगेल जी ने 21. सदी के सेवाग्राम की कल्पना की वर्धा में सेवाग्राम हमारे राजनीतिक और वैचारिक स्वतंतरता आंदोलन का प्रतीक है नया राइपुर में सेवाग्राम आर्थिक एवं समाजिक स्वतंतरता का प्रतीक बनेगी जहां समाज के हर तपके हर बर्ग के उध्थान के लिए पूरा समाज पूरा राश्व एक चुटो सके एक ऐसा इस्थान जो 36 गड़ की संस्क्रिती, रीती रिवाजों और जनजातियों को उभारे और उनका उत्सम मनाए इस एक लक्ष के साथ कि स्थानिय कारिगर और जनजाति स्वामलंबी बने उनके लिए राजस्व और पन्नो और 36 गड़ के शिल्व कर सशक्त बने सेवा क्राम के लिए खपरी गाहों में 77 एकर की समीन चुनी गई है आप जो देख रहे हैं वो एक छोटी सी बरसाती चल्थारा है जिसने अपने लिए यहाँ एक राह बनाई है कुछ भी नया प्रस्थाविक करने से पहले हम पहले से मौजूद चीजों के साथ उसका सम्मंद और गहरे तोर पर स्थाविक करना चाहते थे स्वतंतरता संग्राम के साथ साथ भारत में और ऐसे कई महतुपून व्राश्वी आंदोलन भी हुए जिनका व्राश्व के निर्मार में और देश की तस्वीर बदलने में काफी महतुपून योगदान रहा हम जगें जगें पर कला इवं शिल्प के माध्यम से इन प्रतिष्ठित आंदोलनों के प्रति सम्मान और अपनी कृतिग्यता जाहिर करेंगे ये राश्ट निर्मार पर दो किलोमीटर की पद्यात्रा करने का भी प्रस्ताफ हम प्रस्तुत करते हैं परिसर के बीचो बीच भारतिय स्वतंत्रता संध्राम के अविस्मर्णों पर बना आगंतुक केंद्र हैं स्थानिय शिल्प शाली का बड़ा ही सहच आधुनिक रूपांत्र नर्तिया गया है ये निर्माण चैली आंगन वाले घरों की एक श्रिंकला है जो बड़े पैमाने और आकार में बढ़ रहे हैं और प्रत्येक भवन गर्ब से भारतिय इतिहास के विभिन पहलूं को प्रदर्शित करते हैं तला और शेल चर्थीज करती आत्मा है जो कई जनजातियों के लिए आजीविगा का साधन भी है सेवाश्रम उन स्वयम सेवकों का घर होगा जो आत्म निरिक्षन करना चाहते हैं और कांधी वादी सिर्धानतों पर काम करना चाहते हैं ये आश्रम एक समग्र परिस्थित की तंद्र का निर्मान करेगा जो अपने निवासियों को अन्य गतिविधियों के साथ भी चोड़ने का काम करेगा ये समूर एक पारस पर एक पडोस जैसा होगा जो बागवानी और जैविक खेती के साथ एक एक्वित जीवन शैली जीने के महतो पर सोर देता है शिक्षित करना सशक्त बनाना है सेवक राम का स्कूल एक ऐसा मंच प्रदान करता है जो शिक्षा के माध्यम से गरीबी समाथ करने का प्रयास करते हुए एक छातरी की प्रिश्क घूमी की परवा किये बिना समेकित शिक्षा को पढ़ावा देता है अमारी स्कूली शिक्षा प्राराली गांधी बादी विचार्थाराओं पर आधारित है जो युवा भारतियों को 21 सदी पर अधिकार करने के लिए सशक्त बनाने के लिए द्रण संकल्प और तैयार है एक बच्चे की शिक्षा परिवार की कई प्रीडियों का भविश्य बदल देती है जोकि उनकी किस्मत में गरीबी से बाहर निकलना होता है आए सिवा ग्राम के इस विर्थचित के बाद गांधी विचार प्रसंग के सारांस का उद्भोधन हे तू आमंत्रित है आधरनी प्रदीप शार्मा जी आधरनी रहूल गांधी जी आधरनी मुक्यमंत्री जी मंच और विद्वान गांधीवादी चिंतकों नित्रों आज का दिन एक बहुत एतिहासिक और बहुत सुन्दर दिन है आज के ही दिन तीन फरवरी को सोला वर्ष पहले महात्मा गांधी जी के नाम पे चलने वाला सबसे बड़ा योजना मनरेगा का उद्गाटन हुआ था इसे दिन में आज जब हम 36 गड़ में श्री राहूल गांधी जी के हाथों से ने सिवाग्राम का सिलन्यास हुआ तो इस एतिहासिक दिन को हम और गहरा और महत्पूर्ण और एतिहासिक बना रहे हैं दो गंटा लगबग चले इस बहुत सुंदर और मुर्धन्य चिंतकों के इस गोस्थी में जिसका विशय था नया सिवाग्राम रायपूर का स्वरूप और उसकी संकल्बना कि बहुत अच्छे और बहुत सुंदर विचार सुनने को मिले कुछ विचार वीडियो में भी आये हैं एक विचार है हमारे सबसे वरिस्थ मुर्धन्य गंदिवादी जिन्होंने पना वीडियो बेजा है वो भावुक हो गय थे श्री भूप अपाल कृष्ण गांधी जी क वो मैं दिखाना चाहता हूँ को पाल कृष्ण गांधी जी ने कहा को पाल कृष्ण गांधी जी का जो वीडियो है उसका सारांश यह है कि हमें एक ऐसे समय में जब सरवाधिक चुनोतिया मिल रही हैं दो व्यक्तियों के आपस में समवाद में जो कमी आई है दो समाजों के समवाद में कमी आई है उसे दूर करने में यदि ये नया सिवा ग्राम जो गांधी का चटवा अश्रम होगा आज तो गांधी ने खुद बनाए थे तो ये चटवा अश्रम होगा बहुत सुन्दर होगा मैं इसके लिए शुब कामनाएं देता हूं इसके लिए जी मुझे आप सबसे आज मिलकर बहुत खुशी हो रही है और मैं गर्वानवीत हूं कि आपने मुझे इस कारेक्रम में शरीक होने का मौका दिया नए रावप्र और नए रहपुर में सेवल ग्रायों को याद किया जा रहे हैं यह बहुत बड़ी बात ये बहुत एहम बात हम इसको एक मामुली बात ना समझें गांधी जी का नाम बहुत बहुत लेया जाता है हम सब गांधी जी का नाम देते हैं उनकी चवी का अधर करते हैं कि मूर्तियों पर नतमस्तक होते हैं भूल चढ़ाते हैं और इन से में मैं भी यह मैं भी करता है लेकिन हम कितनी बार उनके कहे श्रब्दों और उनसे किये हुए काम पर अपना ध्यान के दिख करते हैं बहुत काम गांधी जी को खाम आज कि किये काम पर अपना ध्यान एक प्रत करते हैं उनके मुल्यों पर अपने दिल को मिलाकर अपनी ध्यान को जोड़कर उसलिए वो ज्यादा ज़रूरी ज्यादा महत्वर्दों होगा और ज्यादा लावदा होगा हमाने भी नहीं समाज के लिए और दुनिया के लिए भाईवर्दों इनके शब्दों के साथ मैं नवराय को अपनी शब्कामना देता हूं और आप सबको बधाय देता हूं और इस प्राथना मैं आश्चा से अपनी शब्दों को सवाप्त करता हूं जैसे भारत द्रो है भारत चिर है जैसे गांधी नहीं गांधी के उसू जो कि भारत भूमी से उप्चे है वो भी द्रों है चिर है जो एक राजी भी है और एक समाज भी है समाज और राजी के बीच में कुछ टांजिशनल डिमांड्स होते हैं और ऐसे समय में जब फाइनेंशल कैपिटल वर्चुल कैपिटल में प्रवेश कर रहा हो तब जो मानो मन की चुनोतियां और मनुश्य के स्वा का जो बदलता स्वरूप होता है और जिस तरह की चुनोतियां पैदा कर रहे वो देश के सामने हैं इस बात पे बोलते हुए कुमार प्रशान जी ने कहा कि गांधी हमेशा चुनोतियों और कंभीर आशनकाओं के बीच जिये और उन्होंने कभी उससे अपनी अपनी दूरियां नहीं बना के समवात के साथ सेवागराम अपने लोक वृत्त को बढ़ते हुए एक देशच आधुनिक्ता का केंदर बनेगा जो अहिंसक समाज के एक नए विशह को पूरे देश में नहीं पुरी दुनिया के सामने रखेगा ऐसा उन्होंने आशिरवात दिया विवागुता जी ने ज के एक नए सेवागराम के रूप में आ रहा है हरी नरके जी ने कहा कि ये समय है कि गोप कि हमको फुले अमबेटकर और गांधी को एक छत्र एक जगह पे लाना पड़ेगा उन्होंने बहतरी नुदारान देते हुए कहा कि माहाल का सत्य अगरा एक ऐसा सत्य अगरा था जिस और खासकर आज के समय में इन्हें एक सत्य खड़ करना वापस जरूरी है उन्होंने नया सेवागराम से उसके सुरूप में इस मूल बिंदी को कंसीडर करने को कहा इसी तरह हमारे बीच हमारे धर्मपाल सेनी जी ने कहा कि गांधी जो है सत्य की गोद में खेलते थे और सत् चाहिए कि उसके मन में किसी के प्रती निराश्या और हताश्या नहीं होनी चाहिए सत्य का उसको एक आग्रह रखना है जो उसका अपना आग्रह जिसके अनेक रूप हो सकते हैं उन्होंने का यह सेवागराम उसी का प्रती होगा चंदनपाल जी ने कहा कि धार्मिक कि तीन गोलियों से गांधी को लगातार जो चलनी किया जा रहा है उसे हमें लगातार रोकना है हमारे बीच में सचिन राव जी ने कहा कि गांधी को पढ़ते हुए मुझे हमेसा यह लगता है और एक खास वाक्य का उन्होंने जिक्र किया कि जो व्यक्ति सत्य की गोद में जो आदमी सत्य के रा का सफर करता है वो आदमी पॉलिटिकल हुए बिनन नहीं रह सकता और जो पॉलिटिकल हुए बिनन नहीं रह सकता उसके जीवन में सेंटर अफ इनोवेशन की जरूरत होती है जो नए चुनोतियों को इनोवेटिव धंग से पूरा कर सके इसके सिवा किस गोस्टी में बहुत सरे वीडियो रिकॉर्ड गोड्स का वया, विजा महाजन जी का संदेश आया, आप से महातरपून संदेश था, आशीषनननिffen जी का था। मैं आशीषननन्दी जी के वीडियो के साथ इस समभ के कारेग्रम को संवापके neighborhood ass करता ह। Thank you. कि वन्याचिस इंडियी इंक्रिसी विर इंडिया इंक्रिस ए शरिय इंक्रिवे थे तरंवी दोेशने के लिए अफसक्रिटिकों कि तरंपकर सक्राफ्निटेवित इंक्रिंग के लिएक जैजर। In fact, so much so, that you can say that this proposition can be reversed. Whenever you see a heightened interest in Gandhi, and his work, his philosophy, and his world view, you can guess that the country is in serious trouble, and there is a challenge to its civic life, and its ethical foundation. There is a fear that the moral universe will collapse. I think this initiative of a new Indusavagram and a pluriversity, as opposed to a standardized university, is an initiative which is part of such a response. And you can be pretty sure, that the present political elite in India will not be sympathetic to it, and will try to subvert such initiatives wherever they can. Because their concept of Gandhi is this, that he should be recognized as a saint, and revered, and honored, but not seen as a real person, relevant to our times. Actually, this is an indirect way of admitting that they are afraid, that the interest in Gandhi is attempting to make him not only relevant, but seeing him as more relevant than even he was in his lifetime. I dare for not only support this initiative, I take pride in the fact, that you have requested me to say a few words here. This is my last word, that if you want to find Gandhi, look within. इस बहुत प्रिदेश भर से बहुत ही सुन्दर और उत्सावर्दक संदेश आये हैं, जिने सभी को पढ़ना भी संभव नहीं है. एक बहुत महत्पूर्ण जो संदेश हमको पुराने सेवाग्राम से आया है. पुराने सेवाग्राम से, गांदी जी के एक माहनस मुत्र तपोधन कृष्टन दास जाजूर्यू ट्रस्ट ने, पुराने सेवाग्रामने ने सेवाग्राम के लिए 1.5 लाग का चेक भेज़ा है, जिसे मैं चाहता हूँ कि विबाताई हमारे मुख्य मंत्री और राहूल गांदी जी को प्रस्ट पेट करें धन्यवाद क्रम को आगे बढ़ाते हुए आगरा है माननी हमारे वन मंत्री महमद अग्बर जी से क्रिप्या स्वागतुत बोधन की अभिव्यक्ति दें आज के इस कारक्रम में हमारे वीजु पस्तित कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सरुमान निनिता आधर्णी राहूल गांधी जी 36 गड़ के ये सक्ष्वी मुख्वंत्री आधर्णी भाई भुपेज बगेल जी आधर्णी मंच उपस्तित सभा देवियों और सज्जनों महात्मा गांधी के सिद्धान्त उनके आधर्स उनका जीवन संगर्स और देश की स्वतंत्रता और एक्ता में उनका योगदान भारत देश की अमुली निधी है ये वो संपता है जिसको सम्हाल कर ही देश संपन और समिरित हो सका है मानी सिरी भुपेज बगेल जी के नेतिर्त में चलने वाली हमारी सरकार गांधी जी और गांधीवाद को केंद्र में रखकर कार कर रही है 36 गड़ में गांधी जी के दो दौरे हुए थे हम उनके दोरे से जुड़ी हर धर्वार को संजोने की दिशा में प्रयास कर रहे हैं हम 36 गड़ की कांगरे सरकार के लिए बेहद गर्व की बात है कि आजादी के 75 विवर्स में स्वाधिन्ता संगराम के मोलियों, सिध्धानतों तथा महत्मा गांधी जी की आग निर्भर ग्राम राज्य की संकल्पना को अक्छुन रखने एवं भावी पिढ़ी को इससे ओगत कराने के उद्देश से वर्धा के सेवागराम की तर्ज पर 36 गड़ में नवाराइपूर सेवागराम की स्थापना करने का प्रोजेक्ट हमने बनाया है 21 सदीका या सेवागराम सत्य साद्गी सरलता एकता आत्म निर्भरता एवं सिख्षा का प्रतीख होगा इसमें वर्ष 1857 की किरांती से लेकर आजादी वर्ष 1947 तक राष्ट निर्मान की विभिन महतपूर घटनाओं को दसाया जाएगा नवाराइपूर सिवागराम 36 गड़ की संब्रिद संस्कृति एवं आदिवासी परंपराओं को संजोई रखने के साथ साथ विचारों को कला, सिक्षा एवं समवाद के माध्यम से आधान परदान करने एक महतपून केंद्र होगा यहां गरामी नर्थ व्यवस्ता को सुद्धिड करने कौसल पर सिक्षन परदान कर गांधी जी की आत निर्भर गराम की संकल्पना को साकार किया जाएगा नवराइपूर सेवागराम में विभिन गांधी वादियों के समाज एवं देश में अब तक के उनके योगदान तथा आदर्सों को भी प्रदर्सित किया जाएगा ताकि आने वाली पिढ़ी को गांधी जी के आदर्सों एवं मोलियों से आउगत कराते हुए उन्हें प्रेरिप किया जा सके नवाराइपुर सेवागराम लगभग 77-186 में प्रस्तावित है जो सघन विरिक्षों एवं छोटी-छोटी प्राकृतिक जलधाराओं से घिरा हुआ है प्राकृतिक स्वरूप को यथावत रखते हुए सिवागराम का निर्मान किया जाएगा जिसमें राष्ट निर्मान की प्रक्रिया दर्साने स्वत्तंत्रता पत्थ के साथ-साथ समाज के विभिन वर्गों के लोगों के लिए दार्शनिक केंद्र, बायो डाइवर्सिटी पार्क, गांधी विचार केंद्र, आदिवासी कला केंद्र, संगरालय, रिद्धा असरम, आदि होंगे आज यहां हम सभी के लिए बहुती सौभागी की बात है कि स्री राहुल गांधी जी स्वेम नवा रैपुर सेवा ग्राम के भूमी पूजन के कारिकरम में उपस्तित हैं मैं मान्नी मुष्मंत्री आदर्णी स्री भुपेज बगिल जी की भी प्रसंसा करना चाहता हूँ जैसा वर्धा का सिवा ग्राम है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार धन्यवाद जैहिं जैचतिजगर तैंक यू सर जैसा कि हम और आप जानते हैं गांधी जी को लोग महत्मा कहते थे योगी कहते थे लेकिन गांधी जी खुद कहते थे कि योगी बनने के बजाए उपयोगी बनने तो आईए योगी नहीं उपयोगी बनना है छतीस गड़ में इसको साकार करने के लिए हम सुनें और गुनें मानेनी मुख्यमंत्री जी के विचारों को आदे रहुल जी आदे मन्च और आदे शदन चुणकि दो घंटा विलम से चल रहे हैं इसकांसे मैं भासन नहीं दूँगा केवल इतना कहना चाहता हूँ कि गांधी और गांधी वाद देश के लिए स्रेश्ट निधी है दूसरी बात भारत के बिना गांधी नहीं और गांध से आपको बताया गया कि टालेश्टाय और फिनिक्स और सावर मती और सिवा ग्राम के बाद एक और जो आश्रम सिवा ग्राम बनने जा रहा है सरकार इसके लिए 125 करोड की बेवस्ता करेगी लेकिन जिस प्रकार से गांधी जी सबसे सयूग लेकर कोई भी काम करते थे आजादी के लड़ाई से लेकर सारे काम उन्होंने सब के सयूग से किया और आज इस बात के मुझे प्रसनता है कि पुराने सिवा ग्राम से नए सिवा ग्राम के लिए 1.5 लाग का चेक आया है तो मैं तो सबसे नियुदान करना चाहूं चाहाँ एक रूपिया के सयूग क्यों नहों हम सबसे लेंगे ताकि सबको लगे कि इसमें इस निर्मान में म चीफ मिनिस्टर श्री बुपेश बगेल जी, श्री मोहन मरकाम जी, श्री टीयस सिंग्देव जी, श्री साहू जी, शरंदास महंत जी, सचिन राओ जी, धरम पाल सैनी जी, विभा गुपता जी, स्टेज पे वरिश्ट नेता, भाईयों और बहनों, आप सब का यहां आज बहुत-बहुत स्वागत और मैं आप सब को बधाई देना चाहता हूं कि यहां पे एक बहुत बढ़िया और गहरा इनिशिटिव लिया जा रहा है। गोपाल गांधी जी की जो विडियो था, उसमें उन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोली और उसको मैं आगे ले जाना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि गांधी जी एक सोचने का तरीका है, एक विचार है। मेरे लिए गांधी जी एक व्यक्ति नहीं है। थे, मेरे लिए वो एक तपस्वी थे, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी तपस्या में लगाई। तपस्या बहुत लोग करते हैं, मगर उन्होंने तपस्या में सच्चाई भी जोड़ दी थी। तो उनकी जो तपस्या थी, वो सच्चाई के रास्ते पे की जाती थी। और शायद उनकी जिंदगी में वो सच्चाई के रास्ते से उनकी तपस्या कभी उत्री नहीं। तो तपस्वी की पूजा नहीं करनी चाहिए तपस्वी की अगर आप पूजा करेंगे तो वो तपस्वी का अप्पान होता है क्योंकि तपस्वी का मेसेज होता है कि तपस्या करो तपस्वी का मेसेज होता है कि मेरी पूजा मत करो, मेरे नाम की पूजा मत करो जिस रास्ते पे मैं चला था, उस रास्ते पे चलो, बाकी सब, बैं बोलू तो बाकी सब टाइम्स आया है, कोई भी कर सकता है, मैं आके यहां पे, दो मिनट में गांदी जी के सामने हाथ जोड सकता हूं, फूल रख सकता हूं, मठा टेक सकता हूं, वगर उसका कोई मतलब नहीं है, अगर जो उन्होंने कहा, जो उन्होंने किया, अगर मैं उसको करने के लिए त्यार नहीं हूं, तो फिर इसका कोई मतलब नहीं है, और उल्टा, उल्टा, अगर मैं जो इन्होंने कहा, अगर मैं नह करता हूं अपनी जिंदगी में नहीं करता हूं तो जब मैं इनके सामने ये करता हूं तो फिर मैं इनका अपमान कर रहा हूं इनका मजाक उड़ा रहा हूं कि जो आपने देखा होगा नरेंद्र मोदी जी बागी लोग करते हैं तो बहुत असान है नाम लेते हैं आख बंद करते हैं हाथ जोडते हैं मत्था टेकते हैं पुजा करते हैं मगर उनको यह नहीं समझाती कि यह जो सब लोगों के सामने यह मत्था टेकते हैं चाहे वो अम्बेटकर जी हो गांधी जी हो नेरुजी के सामने तो नहीं टेकते हैं वो अलग बात है मगर जिनके सामने यह मत्था टेकते हैं जिनकी यह पूजा करते हैं वो सब तपस्वी थे उन्होंने अपनी पूरी जिन्दगी तपस्या में सच्चाई को डूंड़ने में बिता दी तो दो तरीके यह लोग हैं मैंने कभी कुछ दिन पहले अपने भाशन में बोला एक हिंदू होता है एक हिंदुत वादी होता है जो हिंदू होता है वो सच्चाई के रास्ते पे चलने की कोशिश करता है शायद वो किसी ना किसी कारण कभी कभी ना चल पाए मगर उसके अंदर यह भावना होती है कि मैं सच्चाई के रास्ते पे चलू और अगर सच्चाई के रास्ते पे व्यक्ति चलता है तो उस रास्ते से प्यार की भावना, भायचारे की भावना, अपने आप भाराती है, तो एक तरफ ये लोग जो सच्चाई के रास्ते पे चलने की कोशिश कर रहे हैं हिंदू, और दूसरी तरफ हिंदुत वादी, जो तपस्वियों के सामने हाथ जोड़के पूजा करते हैं, और जो रास्ता हमारे महापुर्शन ने दिखाया है, अपने अंदर उस रास्ते का मज़ा कुड़ाते हैं, तो यह लड़ाई इन दोनों विचारधाराओं के बीच में हैं, एक विचारधारा कहती है, कि अपने अंदर जाओ, अपनी सच्चाई समझो, और जब तुम अपनी सच्चाई समझोगे, बहुत आसानी से आप अपनी जिंदगी के रास्ते पे चल पागे। के बाहर दो दूसरे विचारधाराओं, जो कहती है, अपने अंदर मत देखो, बाहर देखो, बाकी लोगों सो जो चहना है चह दो, जो पताना है, बोल दो, मगर अपने अंदर मत देखो ये ये दो विचार धाराओं के बीच में लड़ाई है और आप लोग जो मैं कह रहा हूँ इसको बहुत अच्छी तरह समझते हो शायद मुझसे अच्छा समझते हो और आप एक बार फिर यहां पे जो गांदी जी ने किया था उसको आप एक बार फिर से शुरू करोगे someone once said to me that love is not a word love is an action meaning truth is not a word truth is an action and I am sure that you will understand that it is no use speaking about the truth speaking about love and affection if it is not an action in your life it is worthless right so that is what our leader because that's what he is not our god our leader because he was human we accept that we accept that he learned we accept that he struggled we accept that he made mistakes but he held a very very high bar he held a very very high which which many of us probably will never achieve so for us he shows us a direction that this is where we should be walking and finally I'd like to say he's not the only one and he's not the first one he is a tradition in our country and there were many many like him many who we have heard about and millions who we have never heard about but who did exactly what our leader did so do not pray to our leader do not worship our leader become like our leader thank you thank you thank you I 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 प्रदर्शन करने हे तुर साधर आमंतरित हैं आज के इस गर्में मैं कारिकरम में हमारे बीच उपस्तित हमारे सरोमान्य नेता अधरनी राहूल गांधी जी हमारे मुख्यमंत्री या सस्वी मुख्यमंत्री माननी भूपेज बघेल जी मंच में बैठे सभी सम्मानित मंतरी गन, सांसद गन, विधायक गन, गांधी वादी विचार धारक के बौधीकवर के सज्जनों और देवियों, इलेक्ट्रानिक मीडिया, प्रिंट मीडिया के साथियों अधिरनाई राहूल गांधी जी के उपस्थिती में, आज चत्तिस गड़ में कई योजनाय क्रियानवित की गई, शुरू किया गया, उसमें से एक अमर जवान ज्योती वाई समाराक का भी भूमी पूजन किया गया और ये हमारे लिए सुखा दौसर है, कि माननी राहूल जी की उपस्थिती में उनके द्वारा ये सुरू किया गया माननी आप सब को बताना चाहूंगा, कि छत्तिस गड़ के हमारे यसस्षी मुख्यमंतरी माननी भूपेज बगेल जी द्वारा हमारे 29 फरवरी को की गई घोसना के अनुकरम में, इंडिया गेट के अमर जवान ज्योती की तरज पर, सहीत सेनिकों की सहादत के सम्मान में चत्तिस गड़ ससस्त्र बल की चौथी बटालियन माना राइपूर के परिशर में, चत्तिस गड़ अमर जवान ज्योती नाम से 25 फिट उची और 100 फिट लंबी समारक का निर्मान किया जाएगा वही पर ज्योती लगातार जलती रहेगी जिसका भूमि पुजन आदरणी राहुल जी के हाथों आज संपन हुआ है माननी आप सब को जानकारी देना चाहूंगा कांग्रेस उन लोगों की पार्टी रही है जो बलिदान देते हैं और बलिदान का सम्मान करना जानते हैं कोई भी समाज जो अपने सहीदों का सम्मान नहीं करता है उनके बलिदानों की यादों को संजोता नहीं है और उनके इसमारकों का अपमान करता है ऐसा समाज नश्ट हो जाता है दिल्ली में इंडिया गेट इस्तित अमर जोती बुझाय जाने से हम सभी आहत हुए हैं लेकिन अब प्रदेश में सहीदों के सम्मान में 36 गड़ अमर जोती प्रज्वलित होगी 36 गड़ के सहीद जवानों के साथ ही पैरा मिलिट्री फोर्स के जवान जो 36 गड़ के माटी में सहीद हुए हैं उनका नाम भी अंकित किया जाएगा मेमोरियल टावर के सामने प्रस्तावित भवन के प्रथम तल पर सहीदों के चित्र प्रदर्षनी और दृती तल पर सस्त्र प्रदर्षनी होगी हर साल 21 अक्टूबर को आयुजित होने वाले पुलिस इस्मृति दिवस में सामिल होने वाले सहीदों के परिजनों को ठहरने के लिए सर्व सिधायुक मेश एव मावासी कमरे बनाये जाएंगे हमारा यह संकल्प जो माननी मुख्यमंत्री जी ने लिया और उसको आज क्रियानवीत करने की दिशा में हम आगे बढ़े और माननी राहुल जी की उपस्तिती में आगे बढ़े इसलिए मैं चतिसगड सरकार की ओर से चतिसगड की पूरी जंता की ओर से माननी राहुल जी का बहुत बहुत आभार विर्त करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं धन्यवाद अपने मुख्यमंत्री के प्रति भी जो नित नहीं सोच को लेकर चतिसगड में आगे 36 गड़ को ले जाने का काम कर रहे हैं यहां उपस्थित सभी माननी मंतरी गण विधायक गणों का भे आभारी हूं हमारे गांधिवादी विचारधारा के उपस्थित यहां सभी बहुत धिकवर के लोगों का भी आभार व्यक्त करता हूं इंद्रा कला संगीत सिद्याला के ज रन्यवाद जय हिन जय चतितित गड़ और इसी के साथ ही आज का ये कारिक्रम यहीं पर समाप्त होता है आप सबने जो सईयोग दिया माननी हमारे मंतरी जी ने आभार व्यक्त किया गंधी जी के बताए रास्तों पर चलने का संकल्प लेते हुए आज इस कारिक्रम को हम समा करते हैं इती स्री हो गया करता है प्रड़ जोर आजे कि जड़ा हुआ वार वार आजा भार नित्वार कर दोगार नित्वार्ट नित्वार आजा प्राइव प्राइव है प्राइब कर्णादा नजर्चन। दोरी एंग को兩ं हुआ कि अगया हुआ है